अमीद करता हूँ आप लोग ठीक ठाव होंगे लास्ट हमने पढ़ लिया था इवेंट और बुक में आपके चार तरह की इवेंट कवर किये गए एक तो लिंक है, चैप्टर, बटन है और ये माउस है तीसरा तो हमने बटन तक की चीज़ें तो पढ़ दी थी हैं अब जरा ये माउस की इवेंट की कुछ बात करते हैं अच्छा इस पे जाने से पहले आप सब लोगोंने अफकोर्स उसको ट्राई किया होगा जो लास्ट मैंने कोड आपको करवाया था इवेंट का अगर उससे मुतालब कोई सवाल है आपका तो वो आप पूछ सरकते हैं अगी अच्छा जो पिछली क्लास में नहीं थे और उन्होंने वीडियो देख ली होगी इवेंट वाली आई होप अच्छा नहीं आप तो मैं शेयर ही नहीं किने कि न हाँ अब तो मैं शेयर ही नहीं करता वीडियो तो मैं पर पुब्लिक कर दो दूंगा वो मसलानी है फिलाल में जाद एने हम पुप्ली करने थुप पूड़ुग है , फिलाल में वीजिया भूम्यू धेली शेसरी फिलाल को फिलाल में उसको पडली कर दुबहुँघ है बारिष होई लकिसी कुछ मसला हुआ बन्दा बोलता है चोड़ यार वीडियो तो वैसे ही आनीगी नहीं जाता हूँ अज रात को वीडियो देख लूँगा रामसत रात को वीडियो पर देखता नहीं है फिर अगले दिन क्लास में जाने से पहले देख लूँगा न दो तो यह इस तरह की कुछ सिचुएशन मुझे लग रहा है कि हो रही है इसलिए मैं यह वीडियो फिल्हाल के लिए प्राइवेट रहा हूं अप्लोड तो मैं फॉरा नहीं कर दता हूं हाथ क्या क्योंकि बाद में इतना टाइम नहीं होता कि बंदा फिर अपलोड जमा हो जाती उसकी बता नहीं कितनी सारी वीडियो पड़ी भी है वह अपलोड नहीं की मैंने फॉरान तो ऐसी पड़ी भी आश्तर तो खेर तो वीडियो तो मैं दे रही नहीं हूं आजा खेर तो बाहराल फिर भी अगर के पिछले क्लास में जो लोग मौजूद थे उनका अगर कोई हां मैंने का सामेंट भी तु यह था कि इस तरफ क्लिक करो तो आगे चलाजे तरफ क्लिक करो पीशे वो बताओ भाई हुआ अच्छा प्लिक पे चैंज विजए अट-लिस्ट तो आप ब्लाइंट वाला है वो तो तो सक्रीम के बता रहा था नहीं वो सब का बता रहा था नह करना था नहीं मैंने तो एक्जैंपल कोड करना खोल लेता हूं यह रहा ना वह था आखल के दो क्यों है कि अच्छा एक-ट करके सब के सवालात का मैं जवाब लेता हूं यह यह न को कोड को लास्ट लिखा था हमारे पास क्या था एक इमेज ता उस पे अन खिलक लगा था इसको बड़ा जूम इन कर लेता हूंगा, एक image पर on click लगावा था हमारे पस, उसमें event हम ले रहे थे, हम नहीं देखा था कि यहां पर event है, line number 13 में, इसमें event ही लिखेंगे तो मिलेगा, हम कोई और यहां पर बात नहीं लिख सकते, ठीक है, अच्छा, फिर यह handler का जो नीचे function है यहां पर चल रहा है जो, इसमें event को अगर मैं e bhi लिख दूँ या कोई दूसरा ना, क्योंके function के parameter तो वो मिलता रहेगा, तो यहां पर event console हो जाता है, जब यह event console होता है, यानि जब इस image पर click होता है, तो इसका पूरा event generate होता है, जिसमें मुझे बहुत सारी detail मिलती है, तो उसमें हमने यह देखाता है कि वो यह भी बताता है कि इस image में किस pixel पर click हो, यानि image तो नहीं हर box है उसके लिए तो, javascript के लिए तो हर चीज एक box है, चाहे वो image हो, चाहे वो div हो, चाहे paragraph हो, तो वो उस box में किस position पर click हो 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 भी बता रहा होता है, और वो हमने करके भी 360 by 360 की है, तो अगर मैं इसके यहाँ पर click करो इस जगह पर, शुरू हो है बिल्कुल, तो मुझे क्या मिलना चाहिए, जो 2D array होता है असल में, image नहीं, internally असल में 2D array होता है, तो इस kone में वो 0 by 0 के करीब की कुछ value मुझे, तो मैंने यहाँ पर click कर दिया, इस kone पर, ठीक है तो मुझे 0 by 0 के करीब की कोई value मिलनी चाहिए, तो अब यहाँ पर हम देख लेते हैं, क्या था, page x, page y था न, ये था क्या था, client x, client y, अब देखो इसमें न, layer x, offset x, page x, काफी कुछ मिल रहा है मुझे, हाँ यहाँ, client x, client y, अचा, अगर मैं यहाँ पर click करूँ, तो मुझे 360 वाई, 360 के करीब की कुछ value मिलनी चाहिए, मैंने click कर दिया, 362, 362 मिल रहाँ, अचा, यहाँ पर तीसरी जगा, तो ये कामी नहीं करेगा, इमेज पर लगागा, तो इमेज से बाहर क्लिक करूँ, तो कामी नहीं करेगा, ये, अचा, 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 तुम ये कह रहे हो, कि वो असल में मुझे मिलतर है 360, लेकिन वो असल में पूरी स्क्रीन की नहाप रहे, तो तलाश कर लो ना, कि कौन सावाल है, अचा, तो चलो, एक काम करते हैं, इसको center कर देता है, इमेज को, अलाइन center कर देता है, इसको, इमेज की देता है, अचा, ये, इससे तो नहीं हुआ center, किससे करें पिर, हाँ, style में क्या लगाऊंगा तो center होगा, अब फ्लेक्स बॉक्स लगा देता हूँ, छोड़ो, इसको, बॉडी को ना, मैं, flex बना देता हूँ, जैसे display flex करूँगा में, क्या हो जाएगा ये, display flex करते ही है, flex box बन जाएगा, सही है, और अब इस display flex लगाने के बाद क्या बोलूँगा इसको में, justify content और center कर देता है, सही है, center, flex box के जरीए, जो हम करते भी है, आम तोर पर, flex box के जरीए ही center करते है, आम तोर पर, अब मैं इस पर क्लिक करके देखता हूँ, अब मुझे इस कोने पर क्लिक करता हूँ न, यहाँ पर, और मुझे 00 देता है तो इसका मतलब पर इस image का ही है, क्लिक कर दिया है, अच्छा, client x client y तो सही कह रहे थे, यह कुछ और दिया है, तुम कौन सा कह रहे थे हैं, कौन सा वाल है, offset x offset y, यह रहा है, यह रहा है, तो बारहल इसमें सब कोई एक है, जो इस image का आपको बता रहोता है, अच्छा, फिर यहाँ इस कोने पर क्लिक करोंगा, तो मुझे 360 by 360 के खरीब की कोई value मिलनी चाहिए, यह कर दिया है, मैंने click, और click करके यहाँ पर मैं आया, offset x वाले को भूलता है, हाँ, तो offset x, offset y अच्छा, तो खोर, आया, अच्छा, तो खोर, यह है, यह तो फैर, यह तो वैंने वैसी नहीं कहाता है कि यहित, अगर जा तो अच्छी बात है, शहजाद आ रहा है इसमें वेब है नहीं कौन से क्लास में विज़ा तुमने हारून अच्छा हारून आगे अच्छा अब इदर मैंने क्लिक किया तो ये इमेज 1, इमेज 2, इमेज 3, इमेज 1 1, 2, 3 और इदर करूँगा तो ये वापस आएगी बिल्गल सही है बिल्गल परफेक्ट है यार तो ये 80-20 पे डिवाइड हुआ है अगर शुरू के 20 परसेंट पर करता हूँ तो बैक आती है बाकी करता हूँ तो वह फॉरवड जाती है बिल्गल बरते ने जबरदस बनाया है अगर जाना चाहिए ना फोड़ा सा इस तरफ करूँगा तो ये पीछे जाएगी अच्छा यहां पर इधरी जा रही है और इस तरफ करना पड़ेगा ये 3-2-1 चलना शुरू हो गया वाटसएप का जो स्टेटस होता है असल में वो ऐसा ही होता है 80-20 होता है इस तरफ का 80% होता है उससे वो आगे जा रहा होता है बाकी जो 20% उससे पीछे आ रहा होता है आई थिंक ऐसा ही होता है नहीं तो इसमें आटो है यह नहीं रुका वही है उसमें होल्ड करने से रुक जाता है देख लेता हो नहीं वाट्सप कोलता हूँ सिर्फ अगर सेंटर पर मैं टैप करूंगा तो आगे जाता है 80-20 डिवाइट किया है नहीं जो सिर्फ लेफ्ट का जो है नहीं तो पीछे जाता है स्टेटस अदर्वाइस बाकी पूरे बे आगे जा रहा होता है तो यही बभ मैंने बोला था बिल्कुल अच्छा बनाया था बरदर्स हाँ वै यह और कोण है शहजादा शहजादा सलीम अच्छा भी यह यूज गिटब्ट टुकलाइब अन्स्टोर कोड और यूज तो स्टीब यह नट सेंड़ अच्छा ये मैंने किया नेक्स्ट जलीबी और दरख्त और पानी पीछे निया आगी जाएगा अच्छा इसमें पीछे जा रहे हैं कौन है जैद बुड़े क्या बात होई जोड़ी आदा लगर दस अच्छा ये मुहम्मद साग अच्छा इसमें आगे जा रहा है ये पिर सिर्फ आगे जाएगा ये इसमें दो ही इमेज दी किया अच्छा वो लोड़ होगी होगी इमेज चाहे पीछे कि देख लेते हैं कोई आरना आगिया हो आगिया नेटवर्क पर खेर कुछ ग्लिच हो रहा है इसमें ये एक क्लिक के बद फिर आगे नहीं होता कि अच्छा ये होना शुरू हो गया है और कोई और कोई है जिसने बना लिए हो अच्छा मैं भी थोड़ा सा ये करके दिखा देता हूं सही है कुछ हम इमेजिस उठा लेते हैं फ्री स्टॉक फोटो लिखा मैंने और ये पिक्सल करके कोई आ रहा है अने स्प्लैश आ रहा है एक मैंने ये डाउनलोड कर लिया मैं क्या बनाना चाहरा हूं मिसाल के दौर पर मैं ये उठाया था अन। मैंने ये उठाया था ना मैं फूट से रिलेटेड़ ही बनाता हूं और फूट पी कांसा बना ये कांसा फूड है भाई कि अड़ी कि खोल्सम ख्रेश्प ब्रॉं स्वीडिश्ट स्वीडिश्ट है है नविये स्वेडिश्ट है कि अज़ीड एक रवगा है स्वीडिश फूड मैंने उठा लिया कितने उठा लिया दो और उसके बार तीन और यह मैंने उठा लिया चार और पांच इमेज बहुत रहेगी और यह मैंनो ठालिया पांच अब यह पांच इमेज़ तो आगई मेरे बस अब यह पांच इमेज़ को न मुझे एक एक एस्पेक्ट रेशो में लाना पड़ेगा फिक्स एस्पेक्ट रेशो में ठीकिए अधर्वाइस वह ग्लिश मारेगी आगे पीछे करने में मसला होगा तो अब मैं आके क्या करता हूँ अपने फोल्डर में आजाता हूँ और इसको फिक्स एस्पेक्ट रेशो में अच्छा आम तोर पे आपने देखा होगा जब यह इमेज अपलोड करते हैं आप फेस्बुक पे या कहीं भी तो अगर इमेज के एस्पेक्ट रेशो आउट हो तो वह पसे चाहर अगर फोटो अपलोड करते हैं तो अचाहरों का सेम एसे क्ट रेशो माज़िए थाकि जब वो चेंज हो तो वह एऊपर नीचे न ऊओ ग्लिच ना हमारे इसी तरह दिए से इंस्टांग्राम पे जो होता है आप इंस्टांग्राम इह पी होता है कि जब दंबी फोटो है, और रोट्रेट में, तो वो क्या बोलता है, कि आप इसको अपलोड नहीं कर सकते, इक कॉरॉप को ओप्शन दो देता, कि वह उतके है, कि वह आम तौर पर जो इंस्टार्ग्राम के जो स्टार्स होते हैं, यह जो इंस्टारम की फोटोग्राफिखी करता है, उनको पता होता है वो इमेज खेंशते ही ऐसे हैं कि वो चकोर के अंदर-अंदर सारी कहानी फिट हो तो है हम कौन से पर करेंगे हम 16 by 9 के आपने इस फोल्डर में इसको लेकर आजाता हूँ ठीक है इवेंट के अंदर लेकर आगया है अच्छा यह इमेजेद नहीं सारी हो गई है तो फिर मुझे भी क्या करना पड़ेगा मुझे फोल्डर बनाना पड़ेगा जिसमें मैं इन सारी इमेजेश को क्या कर दो पुट कर दो मैंने का आई-मजी और आई-मजी करके न यह सारी इमेजेश मैंने उठा के इसके अंदर कर देनी है ठीक है ताके क्या हो मेरा रूट जो है वो क्लीन हो जाए ठीक है एक आई-मजी करके मेरा पहले से भी था और एक यह आ गया दूसरा अब हर इमेज को मैं एक नाम दे दूँगा मैंने का 1.jpg 2.jpg 3.jpg 4.jpg 5. अचा यह एक वीडियो आ गई है अचा तो इसको हम डिलीट कर देता है वीडियो नहीं चाहिए मैं फिलाला है और 5.jpg अचा यह 3 वाला भी हमें नहीं चाहिए गालबन अब 4 और 5 जो 5 इमेज हमने डाउनलोड की तो उसमें से एक वीडियो नहीं कला ही तो उसको मैंने डिलीट मार दिया अचा अब मेरे पास मेरी मशीन में एक सॉफ्ट कर लेता हूं मैंने इमेज को ओपन किया इमेज को ओपन करके यह मार्कप करके मेरे बाद सॉफ्टवेर है आप इसको फोटो पी ऐसे भी कर सकते हैं फोटो पी या फोटो पी जो भी उसकी प्रनॉंसियेशन है अब यार इसमें अच्छा मुझे यह पता नहीं चल रहा है कि इसमें वो क्रॉप कैसे होता है और ना यह एस्पेक्ट रेशो मुझे सही तरह दिखा रहा है तो मैं इसको छोड़ परता हूं मैं उधर ही चलता हूं फोटो पी पर ही चलता हूं जहां पर मुझे कम से कम पता दो चले जो ही move finances का लोगयर फोट्विम का करें समय और मैं रिएंस के आप्ज्ड़ करने के बाद अब मिरेपास क्या message आ रहा है क्रआप का उप्शन आ टिक है यह यह सिच्छ एन्ए देख तो एस पर देख रहा है मैंने का फिक्से जया चाईए अर लिए मुझे क्या चाईए बाई नाइन चाहिए ठीक है यह मुझे रेशो चाहिए फिक्स क्या हुआ है यह क्लिक से उपर नीचे होना चाहिए ना होगा है ठीक है तो मैंने यह वाला पाट इसका उठा लिया 16 बाई नाइन का चलो यहां से उठा लेता हूँ ताएक ज्यादर डीटेल मिस ना हूँ ठीक मैंने क्या बोले इसको fix ratio और 16 by 9 दे दिया मैंने ठीक है टिक का button दबाया और टिक का button दबाके Ctrl S किया ना जब save किया मैंने save changes दबाया तो यह मेरे पास file में यहाँ पर automatically change हो चुका होगा ठीक है यह change हो चुका है ऐसा ही है ना अब मैं क्या करूँगा अब मैं बोलूँगा कि भाई save हो गया ना सब कुछ हो गया अब मैं इसको करूँगा close file close file कैसे हो गई अब ए कैसे हो गई अच्छा यह cross लगाव है ना यह close हो ठीक है अब मैं दूसरी photo को ठाके लाओंगा आप दूसरी photo ठाके लाए मैं उसके साथ भी मैंने same करना है अच्छा यह दो को पहले से लिखा भी आ रहा है यह मुझे अब दुबारा लिखने की जुरूद नहीं पड़ भी अच्छी बात है ठीक है और यह मैंने इसको भी टिक लगाया और control S का बटन दबाया तो यह भी क्या हो गया save हो गया मेरे पास ठीक है यहाँ पर भी save हो गया अब मैं तीसरी image को लाओंगा इसमें उठाके गलत ले आया पहले बाले को बंद नहीं किया तो फिर ले आया तीसरे बाले को उठाके ले आया तीसरे बाले को भी मैं crop करूँगा कि यह मैंने क्रॉप किया और टिक का बटन जबा गिया और कंट्रॉल एस सेफ चेंज़ इसको भी बन किया अब नंबर फोर के साथ भी मुझे यह करना है कि क्रॉप सिक्स्टीन बाइन अच्छा सब्सक्राइब कर दिया जैसा मुझे चाहिए अब इन तमाम फोटोस को क्या कर दिया उसके एसपेक्ट रेशो को अपने मर्जी के मताबिख कर लिया जैसा मुझे चाहिए था ठीक है अब इन तमाम फोटोस को ना देखें यह नेक्स्ट करता हूं ना अच्छा नेक्स्ट मेरे वाले में यह होता नहीं है यार क्या वायाद बनाया है बारा अभी हम इन चारों को लगाएंगे तो आपको पता चल जाएगा अच्छा अब मैं आ जाता हूं अपने कोड में कोड में कोड में आके अब मुझे कितनी चाहिए है मुझे चार इमेजस चाहिए नमबर एक 1.jpg अच्छा आइमजी के अंदर है ना इमजी स्लैश 1.jpg ठीक है इस पर on click लगाव है handler का एक functional लगाव है ठीक है बिलकुल अब मैं next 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 यह चार टोटल इमेजस हैं मैंने का बढ़ी 2.jpg 3.jpg 4.jpg ठीक है सबका handler एक ही है साइए एक वक्त में विजबल एक होगी एक वक्त में विजबल सिर्फ एक होगी दोनों नहीं होगी अच्छा यहां पर हम्माया refresh किए मैंने तो यह चारोगी चारोगी इमेज़िस क्या मैं इसको गई मेरे पास लगाता हूँ कि वो विर्थ वगर अपनी साइट कर ले ठीक है फिलाल मैंने क्या एक किये मैंने डिस्प्ले बारा अब मैं यह चाहता हूँ कि यह क्या हो जाए हुआ है एक को लगा के स्टाइलिंग साही करना चाहरा हूँ अपर सफ़ा है फिलाल थी कि ची यह काही जूंआउट करने के बाद यह से आता है जीरो जब करतें तौंक इस्तपर आजाता है तो मतलब यह िाए है कि मेरी चाहता हूँ मैं, width 100%, ठीक है, ये width 100% होगी, ठीक है, 100% width पे automatically ये set होगी, अच्छा, चारों साइडों पे थोड़ा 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 पैडिंग आ रहा है न, ये इस वज़े से आ रहा है, हम देख लेते हैं, वो किसी एक चीज़ पे पैडिंग या किसी एक चीज़ पे न, body पे 8 pixel का margin लगा हूँ, तो मैं या पे body पे न, आके margin अटा देता हूँ, मैंने का body पे आके क्या लगा दो, margin इसका, zero कर दो इसका, सही है, ताकि वो side है न, fix हो जाए, तो ये मैंने एक काम कर दिया सबसे पहले तो, अच्छा, अब अगला काम मुझे क्या करना है, कि अब click क handle करना है, कि click कहा पर हो रहा है, इतने, इस side से, उस side तक कितने percent पर हो रहा है, ठीक है, अच्छा, उसके लिए मुझे क्या देखना पड़ेगा, उसके लिए मुझे देखना पड़ेगा, कि इस पूरे की width height इस वक्त क्या है, पहले तो मुझे ये पता होना ज़रूरी न, ज ये, मुझे ये मिल जाता है, जो offset x, y और वो मुझे मिल जाता है, ठीक है, तो मुझे offset x चाहिए, y से मैं ये लिना देना, क्योंगी, JASON मुझे यू मिच Women, horizontally उन चेक करना है, ये, होरीजोन्टली, to y से मुझे कोई बेखना देना न, x अगा मुझे सिर्फ मिल जाता है, तो म मैं ना इसको तरह console करा लेता हूँ मैंने का भाई console.log offset x और event.offset x यह मुझे मिल गया हूँ ठीक है 35 इदर आ रहा है और इदर आ रहा है 701 तो तक्रीबन 700 पिक्सल पे मेरी image ही रेंडर हुई भी इस वक्त लेकिन जब मैं इसको बड़ा करूँगा न स्क्रीन थोड़ी बड़ी होगी जब तो जाहर है फिर इमेज भी साथ साथ बड़ी होगी अब इमेज यह 800 पिक्सल की हो गई है तो अब मैं जब यहाँ क्लिक करूँगा तो मुझे कोई 1143 पे हो गई है अब यह रेंडर और ज़्यादा 800 से भी ज़्यादा हो गई है टोटल 1176 इसकी विर्थ इस वक्त हो चुकी है तो इसके लिए मुझे यह भी पता लगाना होगा कि इस वक्त यह इमेज कितने पिक्सल पे रेंडर हुई है अब यह 690 पिक्सल पे रेंडर जब जोटा बड़ा करता हूँ ना तो उपर छोटा सा लिखा बात है 700 पिक्सल पे अभी यह रेंडर हुई है तो अब मुझे क्या करना है अब मुझे इस पर click करके इसमें सब ढूंडना है कि मुझे इस image की width अभी render हुई भी क्या है वो कैसे बता चलेगी ठीक है अच्छा अच्छा एक तो client text भी है client text पूरे window की मुझे शायद यह size बता रहा है तो उसको भी देख सकता हूँ क्योंकर मैंने इसकी width 100% की भी है यह भी हो सकता है लेकिन बहतर ही है कि मुझे उस image का मिल जाए पका चले जाए ताकि उस image से मैं calculate मार लो परसेंट दे नहीं रहा न ही आपको परसेंट अगर दे रहा तो बताओ वो मैं use कर लेता हूँ मैं पिक्सल रखोगे तो पर यह रिस्पॉंसिब नहीं रहेगी न रखना तो हंट्रिक नहीं और कॉंप्लेक्स होगी लॉजिक मीडिया कोईरी लगाओगे तीन अलग अलग डिवाइस पर फिर लॉजिक में भी तीन अलग अलग एफ लगाओगे मेडिया कोईरी वहाँ पर लगेगी न और इस्क्रीन का साइज अल्टिमेटली तुम्हें भी गैट करना होगा कि अगर अभी स्क्रीन का साइज 300 है तो मतलब मोबाइल है तो उस पे इतने वाले से परसेंटेज निकालो फिर अधर इस वाले से निकालो तो बैतर यह ना में मुझे यह मिल रहा होगा क्लाइंट हाइट क्लाइंट विर्थ 700 पे रेंडर हुआ है तो क्लाइंट विर्थ के नाम से मुझे एक चीज मिलती है 700 टार्गेट के अंदर ठीक है तो मैं इसको भी कॉंसोल करा लेता हूं और एक-दो बार अलग-अलग करके वेरिफाय भी कर ल अब यह 700 पे ना यहाँ पर क्लिक किया तो अचा यह तो 700 मिल रहा है अब अगर मैं इसको क्या कर देता हूं इसको मैं 808 पिक्सल पे भी रेंडर रही है इमेज क्लिक किया मुझे 808 मिल रहा है बस सही है यह यह तो अब मुझे इन दोनों का परसेंटेज निगालना है 808 का और 766 का निगल जाएगा अचा अगर शुरू में यहाँ पर क्लिक हुआ है तो देखो आफसेट में 13 मिलता है मुझे 13 34 और 80 मिलता है कि क्लिक कहां पर हुआ है और इस वक्त चोड़ाई कितनी है इस दो चीज़े मुझे मिल गई इन दोनों से बहुत एजली मैं क्या कर सकता हूं परसेंटेज निकाल सकता हूं है ना अचा कैसे निकलता है परसेंटेज मैं दोनों को अले अलग वेरियबल में भ क्लिक एक्स जो है वो यह कि जहां पर क्लिक हुआ है यह वो वाला वाली जगह है और यह क्या है सही है इमेज करेंट रेंडर विर्थ ठीक है क्लाइंट विर्थ यह दो चीज़े मुझे मिल गई अब इन दोनों चीज़ों को जगना मुझे परसेंटेज निकालना है मैंने का लेट इमेज क्लिक एक्स परसेंटेज इक्वल्स टू क्लिक डिवाइड वाई ऐसा निकल जाए गए हैं नहीं नहीं क्लिक परसेंटेज जो यहां पर मुझे ऐसे करके बता रहा हो गई हैं सही है न यह दोनों मुझे वैल्यू मिल गई थी अब दोनों को मैंने परसेंटेज कैल्कुलेट करके उसको भी ब्रेंड करवा लिए रीफ्रेश किया मैंने पेज को अच्छा शुरू मैं करूंगा तो 1.36% यहां पे जब मैं करता हूँ तो 22% हो रहा है यहां पे जब मैं करता हूँ तो 53% हो रहा है यहां पे करता हूँ तो 82% होता है जो लास्ट में यह वाली चीज आ रही है ठीक है जिसके आगे परसेंटेज लिगा गई है यहां पे करता हूँ तो 96% होता है अच्छा, इसको मैं सारा seal भी कर लेता हूँ, या floor कर लेता हूँ, math, ताकि क्योंगे न, वो print सही नहीं हो रहा है, point वाली बहुत सारी value दे रहा है, बिलावजा की, वो मुझे नहीं चाहिए, ठीक है, मैंने math.floor लगागे न, जो भी divide का, जो percentage का जो आया था न, answer, उसको मैंन क्या कर दिये, उसको मैंने discrete बना दिया, 1%, 20%, 11%, 92%, ठीक है, अब इसको तरा छोड़ा बढ़ा कर लेता है, ठीक है, अगर full screen पे होता है, तो भी मुझे ये सही मिलनी चाहिए value, यहाँ पे click किया, 0%, 21%, 45%, 67%, 85%, और यहाँ पे 99 कुछ मिलना चाहिए, मुझे percentage तो अब पदा चलि है कि click कहा पर हो रहा है, चाहे image किसी भी size में render हो, मुझे exactly पता चल रहा है कि कहा click हो है, अचा, अब इस click होने के उपर, मुझे करना गया है, मुझे क्लिक होने के ऊपर, यह करना है, कि image change हो गया, अचा, अब इसको करने के न 2-3 नजग अलग approach हो सकता है, एक तो approach ही हो सकती है मेरे पास कि यह जो चार इमेज है न यह चार इमेज रेंडर हुई भी हो यहाँ पर लिखा वह चार अलग अलग टैग्स और मैं क्या करूँ CSS की classes इस तरह से change करूँ click होने पर कि एक नजर आए वाकि दीन हाइड रहा है तो यह हो सकता है ठीक है दूसरा तरीका ही हो सकता है कि हो यह एक ही यह चार नहीं हो यह हो एक ही लेकिन click होने पर न मैं इसका src change कर दो और एक array में फिर मेरे पास src भी होना चाहिए चार अधत ठीक है मेरे पास क्या होना चाहिए let images equals to src करके ना मेरे पास 4 होना चाहिए एक तो हो गया 1 ठीक है 2 3 4 5 तो खेर है नहीं हमारे पास 4 तक ही है ठीक है यह 4 हो गया हमारे पास तो मैं क्या करूँ इसकी कई src change मार दूँ अगर वो आगे click होता है तो src आगे वाले का कर दू अगर पीछे होता है तो पीछे वाली में कर दूँ असान है मश्किल नहीं है आ जाते हैं अब अच्छा यह सारे जो आपके logs है यह वाले logs अब मुझे यह log नहीं चाहिए इन logs का काम हो गया है मेरा, सही है, मुझे सिर्फ यह देखना है कि परसेंटेज पर क्लिक का हुआ है, मुझे जस्ट वो वला लॉग चाहिए अच्छा, अब मुझे यहाँ पर एक अदत लगाना है, इफ कि इफ अगर, जो परसेंटेज है न, वो क्या हो परसेंटेज अगर बढ़ी हो 25 से चलो कर देता है, इधर का 25 परसेंट हम बेकवर्ड के लिए रिजर्फ करता है, बाकी आगे फॉर्वर्ड है, ठीक है अच्छा, अगर 25 पे हो क्लिक, तो क्या करना है मुझे, मुझे उस इमेज का सोर्स चेंज कर देना है, ठीक है, अच्छा, वो सोर्स कैसे चेंज होगा, मैं बोलूँगा, document.queryselector, जाहर उस element को get करूँगा, ठीक है, उस element को get करने के लिए उसकी id भी होनी चाहिए, फिर कोई न कोई, मैंने इसको id दे दी, मैंने गा slider, ठीक, id दे दी, id के जरीए get करता हूँ, अब मैं इसको, अब ये value मैं कैसे दूँगा, ये value मैं कैसे दूँगा, मुझे क्या पता आगे, इसमें अभी हो सकता है, अभी number 3 पर खड़ाओ, मुझे कैसे पता चलेगा, कौन से पर खड़ाओ, मुझे तो नहीं पता चलेगा, तो मुझे वो भी check करना होगा, ठीक है, अगर ये 25 से ज्यादा बढ़ा है, अगर ये 25 से ज्यादा बढ़ा है, तो मैं check करूँगा, अभी कौन सा होगा, ठीक है, अभी check करने के लिए, मैंने का, current image URL, मैंने का, let current image URL को कहा पर कर दो, जो भी src इसमें था न, यानि अभी जो item में उठाया है, उसके src में जो भी चीज लिख अभी है, अब इस current URL से मैं पता कैसे लगाऊं कि वो array में पहले index पे है, दूसरे पे है, तीसरे पे है, या चौथे पे है, क्योंकि जिस index पे भी मुझे से आगे वाले का डालना है इसमें, index of, ठीक है, मैं बोलूँगा भाई, images.index of, और इसमें ये current URL में डाल दूँगा, ठीक है, और जाहिर है, index of मुझे एक number देगा, और वो number क्या होगा, zero base number होगा, सही है, वो number क्या होगा, zero base होगा, तो ये zero base number जो आया है, इसमें अगर मैं plus one कर दूँगा, तो मुझे अगली image का मुझे, index मिल जाएगा, ठीक है, तो मैं इसको बना देता हूँ कि, let next image index, ठीक है, ये मुझे मिल गया, ये next image का मुझे index, current image का URL उठाया, उसको index off करके array में तलाश किया, और next image का index मैंने calculate मार लिया, ठीक है, तो next image का जो index है न, उसको मैं क्या कर लेता हूँ, console मार लेता हूँ, और इतने code को verify कर लेते हैं, ठीक है, तो अभी zero index से दाएर है, one आना सही है, refresh किया है, console को clear किया, और यहाँ पर click करूँगा तो, ये तो zero या रहा है, क्या index off यही होता है न, गलत तो नहीं लगा दिया हमने, index off सही तो है, अच्छा मुझे लग रहा है कि ये, जो बात यहाँ पर रखाव है न, यहाँ पर से न, कुछ मुक्तलिफ मिलता है, current URL को भी जरा console कराते हैं, कि current URL में exactly मिलता है, हो सकता है current URL में ये dot ना मिलता हूँ, तो इसलिए हो error दे रहा हूँ, ठीक है, हो सकता है, image slash करके मिलता हूँ, तो देख लेते हैं कि current में मिलता है कि SL में, refresh किया, console को clear किया, जब मैं यहाँ click करता हूँ, अच्छा, ये current पाथ में न, पूरा पाथ दे रहा है, आखर तक, आखर तक देता ही है मुझे, तो अब आखर तक देता है, तो क्या करें, इसको कुछ ऐसा कर करना पड़ेगा, लास्ट वाला पार्ट थाना पड़ेगा, तो मुझे इसको SPLIT करना पड़ेगा, अच्छा, लेकिन SPLIT में भी न, मुझे ये जाहर है, अगर मैं इसको SLASH से SPLIT करता हूँ, तो मुझे यहां से मिलेगा, तो मुझे LAST के दो आइटम उठाने पड़ेगे, अगर SLASH से मैं SPLIT करता हूँ, ऐसा है न, अच्छा, तो मैं क्या करता हूँ, मैं थोड़ी सी STRATEGY अपनी CHANGE कर देता हूँ, मैं कहता हूँ, अरे के अंदर यह होगा, 1.jpg, 2.jpg, यह होगा, IMG मैंने का PREFIX है मेरा, क्योंकर हर इमेज महीं होती है, ठीक है, तो मुझे सिर्फ तो मैंने उसको बोला, कि भाई, current URL को न, क्या करो अब, current URL equals to current URL.split, और split किसे की है, मैंने slash से, मैंने slash से उसको split करो, और 0 वाला नहीं उठाओ, अब यह तो 0 वाला उठा रहा है, अब आखरी index मुझे उठाना है, अरे का आखरी index उठाने के लिए क्या index देना पड़ता है, कौन बताएगा, क्या, minus one से हो जाता है, length minus one चाहिए न, ठीक है, तो length minus one मुझे कैसे मिलेगा अब इसका, यही बात पूरी लिखोंगा मैं, ठीक है, length, ठीक है, minus one, यह समझ आ रहा है क्या किया है, अरे, बात बड़ी जबर्दस की इसना, अगर मैं इसको slash img से करवाओं, तो मुझे दो मिलेगा हूँ, यह बिल्कुल अच्छी बात किया आपना, जबर्दस, अगर मैं इसको split जो करवाता हूँ, slash img से करवाता हूँ, split मैं, तो यह देख रहे हो, slash img से करवाओंगा, तो मुझे सिर्फ दो मिलेगा, एक उससे पीछे वाला, एक उसके आगे वाला, तो मैं one index करवाँगा, तो मुझे वो मिल जाना चाहिए, ठीक है, मैंने का slash img slash, इस से इसको split मारो, और इसका index फिर one होगा, हमेशा बन होगा, जाहर है, ठीक है, क्योंकि slash img और तो पही नहीं हा यह break हो सकता है, cold मेरा, plain most probably ऐसा होगा नहीं, slash img कौन रखता है अपने इस image का नाम, ठीक है, well, तो बाहराल कुछ ना कुछ करके ना मैंने इस image में से ऐसा part निकालना है कि मैं चेक कर समूँ कि अभी कौन सा वाला है, तो अब मुझे current URL में क्या मिलेगा, exactly यह मिल जाएगा, अब 1.jpg यह 2.jpg यह मिल जाएगा, देखते हैं अब क्या होता है, मैंने refresh किया, cancel किया, अब यहां आया मैं, देखो, अब 1.jpg मुझे exactly रहा है, वो slash slash पूरा हट गिया, full URL जो मिलता था ना मुझे, उसमें से मैं लास्ट वाला part अलग कर लिया, अच्छा यह चीज़े हैं, इस ट्रिंग जब पढ़ रहते हैं, तो उसमें डीटेल में पढ़ चुके हैं, कि यह method हुए, इस ट्रिंग के उपर जब हम split लगाते हैं, ठीक है, और बीच में वो उसको character देना पढ़ता है, तो जो भी character देते हैं, वो character जहां जहां आता है, वास उसको काट के, array बना देत ठीक है, तो हमने फिलाल उसको जो दिया है, वो हमने image slash image से दिया, ठीक है बई, अच्छा, तो यह मुझे मिल गया, मेरा यह match भी हो गया, ठीक है, next image का मुझे index भी मिल गया, next image का जब मुझे index मिल चुका है, तो मैं अब क्या गरूँगा, मैं बोलूँगा, वही document.query selector, मै यह जो था न, इसको क्या डालो अब, यह next image का जो URL था न, वो डालो अब, लेकिन उससे पहले क्या डालो, जाहरे image भी लगाना पड़ेगा मुझे, ओ, sorry, यह मैं गलत कर गया, अच्छा, भारहल, मैंने उसको क्या देना है, मैंने उसको देना है के, dot slash image, dot slash img slash, और इसके ब 1.jpg, 2.jpg, जो भी आता है बो दिना, तो यहाँ पर मैं templating करता हूँ, और मैं कहता हूँ, images का index कौन सा, next image index, सही है, मैंने उसको अगली image का index दे दिया, सही है, refresh किया है, अब मैं यहाँ पर जब क्लिक करता हूँ, तो यह image change हो जाती है, और आगे क्लिक करता हूँ, image change हो जा जाती है, अब यह कौन सी image पर आचुका हूँ, अब आगे करूँगा तो क्या होगा, break, क्योंकि last में क्या होगा, index 4 हो जाएगा यहाँ पर, तो index 4 तो exist ही नहीं करता, तो यहाँ पर मुझे फिर एक और भी लगाना पड़ेगा, if, छोटा सा, कि भाई, if, अगर क्या हो गया नेक्स्ट, image का index बड़ा हो गया है, किस से, images.length से, images.length से, तो next वाले को 0 करता है, वो minus 1 इस वज़े से, क्योंकि जाहर है, dot length ना, 0 base नहीं बताता है, 1 base बताता है, तो यह मेरा क्या हो गया, अगर वो 3 पर पहुचाव है, तो 3 के बाद वो 4 नहीं होगा, वो फिर 0 हो एक, दो, तीन, चार, चौथे क्लिक पर वापिस 0 से चलता है, वोफुली आप सब लोगोंने भी इसी तरह किया होगा, या कोई मुक्तलिफ अपरोच किया, कैसे यह है, नहीं ऐसे बताओ ना, वरबली बताओ, यह जब आगे जाता है, इंडेक्स तो फिर उसको कैसे हैं, पर आठ इमेजेगा, तो आठ इमेजेज आठ पर जाया तो वे इस पर जीडू होगा, इस बीच पर आठ इमेजेगा, अचा लेकिन, अगर इस एरे के अंदर, नहीं चार पांच और एड़ गर दिये, तो क्या त इस बीच पर इस बीच पर जाएगा, तो सब्सक्राइब करना होगा, अचा अचा मैं जो कोड लिख रहा हूँ, ठीक है तुमने भी सही किया अपने हिसाब से, लेकिन इस कोड में किस चीज का खास खाल रख रहा हूँ, कि अगर इस एरे के अंदर मैं मजीद इमेज का लग सब्सक्राइब कर लेगा, पर इस नाम का जाएगा है, एक फोल्डर में इमेज भी चाहिए होगा, लेकिन इसके अंदर क्या रहा हूगा आपके बास, इसमें ये 2.jpg नही आ रहा होगा, इसमें तो HTTP का पूरा URL आ रहा होगा, जाहरे है जब आप आप काम कर रहा होगा, तो सहरे के हर इंडेक्स में क्या होगा है complete URL होगा समझ लोगा तो यह split भी उसमें हमें करने की ज़रू शायद ना बढ़े तो अगर कल को वो ज्यादा आता है 5 आता है 10 आता है 20 आता है तो फिर उतने पर यह सही चलेगो ठीक है अच्छा यह हो गया यह तो common है कि forward करना है या backward करना है index निकालने वाला जो code है वो तो common है रोगा है ना अच्छा तो यह index जो निकालने वाला था वो मैंने यह से उपर ले गया इंडेक्स तो मुझे दोनों में चाहिए तो इसको मैं उपर ले जाता है ठीक है बस यह जो next image है ना इसको यह जो next image है यह calculate करना यह दोनों में अलग अलग है कि अगर 25% से बढ़ा है उस तरफ है तो अलग है 25 तो इदार से हो तो अलग है तो मैंने else लिखा और मैं अब यही वाली logic अपॉजट करके लिखूंगा इस else के अंदर ठीक है यही logic होगी exactly लेकिन अपॉजट करके होगी ठीक है तो पहले इसी को मैं पेस्ट कर देता हूं as it is तो मैंने का next image जो है वो क्या है images.index of और जो भी current url है उससे minus 1 होगी एक पीछे जाना है कि अगर अभी 3 पे कड़ावा है 3 index है तो अभी 2 पे index पे जाना है भोगा ठीक है अचा फिर current image का url यहाँ पे आ गया next image जो है वो एक minus करके वो भी show होगी अब उसके बाद मैंने बोला अचा अब यह minus होने में क्या होगा जीरो से नीचे ना चली जाए यह होगा ना तो हम इसको क्या बोलेंगे कि भई अगर जीरो से नीचे चली गई यह तो सही है अगर यह क्या होगी है अगर यह 0 से छोटा हो गया अगर image मेरा 0 तक तक तो सही है 1 था 0 होगया 0 तक तक तो सही है 0 से छोटा नहीं होना चाहिए minus 1 नहीं होना चाहिए अगर 0 से छोटा हो जाए तो आप क्या करोगे image की length और minus जो भी array का length है minus 1 करेंगा तो आखरी आजाएगा तो आखरी index जो नहीं यहां पर लगा तो क्या होगा अगर वो 3 से 2 पर आया 2 से 1 पर आया 1 से minus और 1 से 0 पर जाएगा तो आखरी index का जो भी length होगी वो उठागे आपर रख देगा और फिर उसके बाद इसको image को यहां रखा दिया ठीक है तो यह सही बन गई यह logic हमारी चाहिए रीफ्रेश किया मैंने पहली image यह आगई मेरे next किया मैंने तो यह कोफते दूसरे आगए वापिस करूँगा तो brush वाली आगई ठीक है उदर किया तो कोफते वाली दुबार आगई फिर और आगे चलते हैं यह हमारी number 3 image number 3 है यह हम वापिस 2 पर आगए यह हम वापिस 1 पर आगए इस से पीछे फिर reset हो जाना चाहिए के यह auto भी change हो खुद बाखुद भी चलता रहे ना थोड़ा अच्छा मुझे एक चीज लगाने के transition होगे change हो जो कैसे होगा एसे slide होगी थे दूसरा slide होगी है यह कैसे होगा css की animation लगेगी बिलकुल ठीक है fade in fade out या जो भी उसमें लगाएंगा वो लग जाएगी ठीक है auto पे अगर करना हो तो हम क्या करूँगा मैं यही logic लिखूँगा उसको किस पर लगा दूँगा इस पूरी लॉजिक को मैंने copy किया और इस पूरी लॉजिक को कॉपी करने के बाद यह function से बाहर कर दिया मैं फंक्शन की जाहरा इसमें जरूद नहीं है इसका event से भी कोई तालोग नहीं है यह क्या किया मैंने ctrl z हाँ मैंने क्या कि set interval और interval मैंने लगाया चार सेगंड का मिसाल के और और यह पूरी लॉजिक मैंने यह पे पेस्ट कर दी लागी अच्छा वो image इसमें वो भी तू चाहिए ना मुझे तो उपर की जो line थी न यह दोनो line है यह भी चाहिए हाँ और array भी चाहिए मुझे अफकॉर्स और भी चाहिए होगा मुझे है ठीक है यह current image का URL उठाता था था न मैं वो भी चाहिए होगा और split मार रहा हूँ जो मैं फिर यह array भी चाहिए मुझे देखते हैं यह साही चल रहा है कोई गड़गर दर रहा है इफ इफ चाहिए ना मुझे next करता हूं ना भी ये तो next में जाहिए रहा हो increase होगा तो 4 second में ये change होगी जाए ये क्यों होगी दो दो एक साथ क्यों होगी मैं दूसरी screen से वापस आया था ना तो शाय जल्दी से बाए पाए ना जब छोड़के जाता हूं तो शायर टाइमर को रोक देता है और जब बापस आता हूं तो थोड़ी देर और यहां पर रखते हैं इसको अगरा तो ये क्या करता है पीछे चली जाए ना चाहिए ना उसको ये शायद यह तो मेरे ऑपरेटिंग सिस्टम का इशू है कि दो डेक्स्टॉप पे जो चीज़े ना तो मेरे जस्टॉप पे मैं अभी उसको ये प्रेयरिटाइज कर गे उधर की कंप्यूटिंग को होल्ड कर देता है या पॉस कर देता है तो ये मेरे ऑपरेटिंग सिस्टम का इशू हो सकता है पिर ब्रेक हो जाएगा इसका भी हल है लेकिन वो फिलाल अभी हम जादा कॉंप्लिकेटिड हो जाएगा हम यहां पे खड़े होके ना फोल्डर का नाम भी देख सकते हैं कि हम जिस फोल्डर में खड़े हम उसका नाम किया है ठीक है जावा स्क्रप्य ये चीज़ आप कर सक अपने प्रोजेक्ट के अंदर रहते वे जो प्रोजेक्ट के अंदर की चीज़ें वो दिखती हैं आपको कौन सा इभी फोल्ड अभी किसी भी फाइल का पाथ अगर मैं वो उठाता हूंगा तो उसमें में उचे दिख जाएगा ना IMG यह तो IMG के लाभा कुछ और होगा त हैं पर जाने पास किसी चेलिए कि अगर यहां पर ना अगर जैसे पहले कर रहा है कि स्लैश से इसको अगर स्पिलेड मारो तो मुझे सेकंड लास्ट इंडेक्स पे यह इंगी भी मिलेगा यह की जगह कोई भी नाम होगा तो वो मैं अडॉट कर सकता हूं यहां दोनों इसको जोड़के ना बना लो यहां पर और इंट्रवेल पर भी हमने चीज लगा दी इसको सेफ कर दते हैं और अब हम चलते हैं माउस के इवेंट की तरफ पर अब यहां चलते हैं तो होवर मैं चेक करूंगा कि होवर पे इस वक्या है माउस इवेंट वही उसी की तरफ जा रहे हैं अब इस पर माउस इवेंट लगाते हैं कि माउस का अगर पॉइंटर इसकी यहां पर रहे न बीच में अचा अभी तो इसके नीचे कुछ है नीचे इसके कुछ लगा लेते हैं इसके नीचे हम न पैरेग्राफ लगा देते हैं यह डबलू द्री स्कूल पर आगे न कोई यहां से हम इसके नीचे ने पैरेग्राफ लगा लगा लेता हूं को यसी चीज लगा लेता हूं कर दो कि वह स्क्रॉल होके वहाँ पर जाए ठीक अभी देखते हैं क्या रिपोट है अच्छा वह फ्लेक्स बॉक्स होने की वज़ा से एक लाइन में उसको लाने की कोशिश करता है तो फ्लेक्स बॉक्स में मुझे क्या करना होता है अगर मुझे इसको नीचे वाली लाइन इसको डाइन में लेकर जाना हो तो फ्लेक्स डीरक्षन कॉलम भी कर सकता हूं मैं और वही तरीकह है वासे ञास डायरेक्षन बॉक्स बॉक्स तरीक्स ऐसे हुआ ओर टीक अर बहाली नीचे उनगे ना तो यह चलता रहेगा अपनी मर्जी से लेकिन जब मैं करसर इसकी उप इसके लिए हम करेंगे ये कि ये जो सैट इंटर्वेल पर मैं लगाए यहां पर रग। अनुम्हिक और से जाहिए है है कि पहल Tut रखेंगा और जैसी मैं माउस हटाऊंगा वास से, क्योंकि माउस उपर लेके जाना एक event है, तो हटने पर भी event मिलेगा, दोनों पर event मिलेगा मुझे, तो मैं कुछ ना कुछ इसके उपर ऐसा लगा दूगा कि माउस जब तक उपर आए उसको चलने ना दे आगे, ठीक है, मतलब ये set interval, set यहां पर मुझे आप चेक क्या करवाना है कि माउस इस्वत कहाँ पर है आया कि वो इमेज के उपपर है या इमेज के उपपर नहीं है आच्छा तो माउस इवेंट को तर आप थोड़ा पढ़ दें आप तो कह रहा है कि अभी तक आपने यह सीख लिया है कि बटन पर क्लिको इमेज पर लिको डिव पर पैर ग्राफ पर किसी भी जिस पर क्लिक होता थो पूरा इवेंट मिल जाता है आपको हमने उस इवेंट पर अच्छा, खेल के भी देख लिए कि कैसे होता है अच्छा, but whether you are using the inline method or preferred scripting method, the on-click event is only of many kind of event that a code can response, ठीक है, event हजारों तरह के मौजून है, हर चीज का एक event है, HTML के दर हमने last node and detail में discuss किया दर इसको, in this chapter, you will learn how to make things happen when user mouse over something on the page, के user किसी भी object पे mouse ले के जाता है ना जब और उस point पे आपको कुछ करवाना है, तो वो आपको यह बता चल जाएगा, अच्छा, and also when user mouse away from it, mouse जब हटाएगा, तो उस पे कुछ करना है, तो भी हम कर सकता है, अच्छा, suppose your page initially display a before picture of a model, when user mouse over a picture, it replace after picture, पहले से बाल उगाने वाली है, वो है, company है, उसकी website है, तो पहले गंजा बंदा नवर आता है, जैसी हम mouse उपर लेके जाते हैं, वो picture change हो जाती है, और बाल बंदा आ जाता है, ठीक है, हम वो चीज़ कर चुक हैं, लेकिन हमने click पे किया है, हमने mouse over पे नहीं किया, ठीक अच्छा, on mouse over पे कोई भी function चला सकता हूंगा, तो हमें तो पता चलगी है ये मसला, आओ करते हैं, अब मैं इस image पे क्या करूँगा, मैं इस image पे आओंगा, on click तो लगा वे न, मैंने का भाई, on mouse over, अच्छा, देख रहो है, यहां पे कितना कुछ आ रहा है, on mouse down, mouse enter, mouse leave, ठ mouse over, क्या नाम होना चाहिए, इस function का, यह function में क्या करेगा, एक variable बना देगा, जो, mouse over और mouse away भी चाहिए होगा, आओ, अगर css से नहीं होगा, नहीं नहीं, css से क्यों होगा, नहीं वो java script की चीज को css रोक नहीं सकता, हम change भी तो java script से कर रहे हैं, css से change नहीं कर सकते, कैसे करेंगे, बतौँ, hover तो पकड़ लेगा, लेकिन, वो दो image हो सकती है कि hover करें, तो ये आजाए, hover रटाएं तो ये आजाए, चार images पर एक आपनी हो सकता, css से, दो पर तो हो जाएगा ना कि hover करें, तो source change हो जाए, ये हो जाए, लेकिन चार पर थोड़ी होगा और फिर क्लिक पर आगे जाए और वेदर क्लिक पर पीछे यह तो CSS का काम ही नहीं है CSS का काम ही स्टाइलिंग है यह तो लॉजिक है ना यह तो CSS का काम ही नहीं है अच्छा तो बाहराल इसका मैं कुछ भी बनाता हूँ ठीक है मैंने का on mouse over यही नाम रख देता हूँ इसका जो जो इसका नाम है न इवेंट का उसी नाम से इसका handler भी बना देता हूँ अच्छा तो जैसे ही on mouse over चलेगा न तो यह function मैंने चलवा दिया ठीक है on mouse over अच्छा on mouse over पर मैंने क्या किया एक जाहिर है शुरू में एक variable बनाना पड़ेगा मुझे is mouse on image equals to false क्या mouse इस वक्त image की उपर है शुरू में मैंने इसको false रखा ठीक है शुरू में इसको मैंने false रखा और इसी पर ही मैंने condition भी लगा दी ठीक है और साथ में not लगा दिया न मैंने ठीक है is mouse on image not कि अगर mouse image के उपर नहीं हो not हो तो यह चलेगा तो अभी यह false है not लगाने से यह true हो जाएगा तो इसका मतलब है कि अभी अगर by default जब page load होगा तो यह if हमेशा इसको true मिलेगा और यह हर 4 सकंड बाद image को change भी करेगा लेकिन जैसे ही mouse over आता है न यह वाला मैं इसको क्या कहता हूँ मैं इसको कहता हूँ इसको true करवा दो इसको true हो गया कि अभी image की उपर है mouse true हो गया अच्छा फिर mouse away की उपर मुझे एक दूसरा function भी चलवाना पड़ेगा और इसको false भी करवाना पड़ेगा ठीक है on mouse away ठीक है on mouse away उपर मुझे लगाना भी बड़ेगा कहां गया वह भी मारा on on mouse leave है या away mouse leave है mouse out mouse leave I think check कर लेते हैं भी on mouse away सही है on mouse away मैंस पर चल ला दिया है जब on mouse away चलेगा तो यह बताएगा भी कि यह मैं चला हूँ on mouse away जब चलेगा तो यह console में बताएगा भी कि मैं चला हूँ on mouse away तो अब जरा हम आ जाते हैं और console भी अपना हम खोल लेते हैं और देखते हैं कि ऐसा हो रहा या नहीं हो रहा on mouse over on mouse away सही तो लिखा हूँ नहीं यह इसको छोड़ दो ना मुझे अभी सिर्फ यह डिटेक्ट करना है कि वह उपर उसके जा रहा है नहीं जा रहा यह function चलना चाहिए जब mouse over हो ना इसकी उपर जब mouse over हो उस image पर जब mouse यहां पर on mouse over हो तो वह function चलना चाहिए एक दफा ठीक है कोई और तो नहीं है कहीं on mouse करके मुझे और क्या मिलता है on mouse enter enter शाहिद यह बला हो अच्छा माउस अवे तो सही चलना है माउस अवे सही चलना है वो नहीं चलना हो और mouse over नहीं चलना हो अच्छा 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 अब कुछ हो तो रहा है जैसी मैं माउस उपर लेके जाता हूं अच्छा अच्छा इस नाम से नाम से ना फंक्शन बनाया मैंने इसमें कोई इशू है दूसरे वाले ही यह गलत है जब ही चल रहे है तो मुझे लग रहा है यह नाम से जो मैंने फंक्शन बनाया इस पर इसको मैं ओन एंटर गर देता हूं ठीक है नाम इसका कर देता हूं मुझे लग रहा है इस नाम से फंक्षन बनाना शायद इलाव नहीं है क्योंकि वह एक इवेंट का नाम है तो मैं यह आपना ओन एंटर कर देता हूं और दूसरे में यह ओन माउस अवे मैंने कुछ अब सही हुगा है तो यह तो फंक्षन के नाम में था अचांगे कर दिया अगर जब तक ओपर रहेगा तो यह फंक्षन चलता रहेगा वह फंक्शन के नाम में इशु था मेरा खहले है उस नाम से फंक्शन बनाना में अलाओ नहीं है क्योंकि वह एक इवेंट का नाम है जावास्क्रप में इस तरह की बहुत सारी चोटी मोटी का चीज़ें हैं पंगे मली कीवर्ड के नाम से ना वो नहीं बनाने दे रहा है माउस ओबर माउस अब अब यह होना चाहिए कि जब तक मेरा जो माउस है वो इसके उपर रहना जब तक यह चलना नहीं चाहिए ठीक है वो वैरियेबल वो चेंज हुआ है अचा लेकिन जैसे ही मैं माउस इस पिंदाताओ न यह 4 सेयंज होना चाहिए 4 सेयंज होगया 4 सेयंज होगया माउस उपर करदिया मैंने अब चेंज होना चाहिए चाहिए है नहीं हो हाँ चलिख करोंगा तो गय जाएगाय फिट्ल वो तो अपनी जगा है ना, क्लिक करने से आगे जाये गई, लेकिन जब तक क्लिक करेके माउस इसके उपर रखोंगा ना, आगे नी जायेगा, अंगुठे से स्टेटस को पकड़ लिया, अगे, इसमें वो है नी न, असल में उसमें टैप होता है, इसमें टैप नहीं होगा, मुबाईल में होवर क्या होता है, टैप ही होता है, लिकर टैप करका छोडे दिया एक बार तो अैसली रहे global के लिए होता है मेरे में जिए का चीज है, तो यह हमने क्या कर दिया? एक और इसमें, माऊस का event भी लगा दिया, यारे, पता नहीं, क्यों नीचे नहीं आ रहे है, फिर, यह लंबी line हो जाती है इसको चाहिे, भीकिर नहीं है, यह उटकिश्या, पता नहीं है, पता ने क्यों नहीं है, पता ने, default वह हुए वह सब कुछ, है, मैं आपर लिखता हूं ऑन माउस ओवर अब इसकी डेफिनेशन पड़नी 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 अग्जेक्ली किया है देखो अन माउस ओवर इवेंट अकर्ज ये इवेंट कब अकर होता है कब हैपन होता है ये वेंड़ माउस पॉइंटर इस मूज़ ओन तो ये चलता है एक दफ़ा ठीक है अच्छा टिप क्या दिये इस ओफन यूज तो गैधर विट माउस आउट इवेंट साथ में चलता है कि जब माउस आये और माउस वापिस जाये तो क्या है ठीक है विच अब अकर्स वें माउस पॉइंटर आउट अच्छा अब कौन सा दूसरा और माउस एंटर आइसी है गूगल पर लिखा है मैंने सीधा सीधा ओन माउस एंटर के साथ देखो मैंने कुछ भी नहीं लिखा यह डबलो त्री स्कूल है यह क्रेडबल है एक M.D.N.E. दू है जो क्रेडबल लगते है मुझे डबलो त्री स्कूल है क्टेड़ दोनों से किसी पर भी देख लो और यह बहुत बेसिक चीज़ा है यह इसमें फर्ग नहीं होगा यह सब जगा एक ही होगी अच्छा तो यह कह रहें के ऑन माउस एंटर इवेंट अकर सब्सक्राइब मॉस पॉइंटर इसमुवट अन तू एलिमेंट त्स पर यह अच्छा इंटर उसी एलिमेंट पर गरेदाए अब त्पर दिस इवेंट ल्त फिटेडर मॉस लिव यह माउस एंटर और माउस लीव एक दूसरे का पॉजट है और वो क्या था ओन माउस ओवर और और आउट यह थोड़ा थोड़ा से डिफरेंस है जाहिर है डिफरेंट यूस केसे में जरुत प्रती होगी जब इन्होंने बनाया अच्छा अब यह बता भी रहे के ओन माउस ओवर इवेंट ऑउनली डिफरेंस ओन माउस एंटर इवेंट एंड डज नौट बबल डॉन प्रोपगेट अब डॉक्यमेंट हाइरार्की अच्छा अब यह ना इवेंट बबलिंग एक चीज होती है यह कॉंसेप्ट होता है इवेंट बबलिंग का अब यह देखो लाइन पहले तो हमें बहुर से पढ़नी पड़ेंगी यह लिखा गया है इसमें ऑन माउस एंटर यानिके जो अमन के सेम है ठीक है ता ओनली डिफरेंस इज ऑन माउस एंटर यानिके यह वाला जो खोला है हमने डज नॉर्ट बबल और डज नॉर्ट प्रॉपगेट अब डॉक्यमेंट हाइरार्की यह बबल इसने ब्रैकेट में लिख भी दिया है यह होता गया है यह प्रॉपगेट करता है उस इवेंट को पूरे हाइरार्की में उपर अपने पैरेंट तक करता है सी मोर एक्जामपल्स अड़ बॉर्टम ऑप पेज अच्छा तो इवेंट बबलिंग क्या चीज होती है कि किसी इवेंट पे क्लिक हो मिसाल के तोर पे एक डिफ था उसके अंदर एक इमेज था इ इसंटी हैarkan अगर कोई मिएक्शनि होते हैं तो फिर मिया करते हैं हम तो लो पर नहीं लगा सकते अगर में ये चाहता हुवह एक डिंवह उसमें चोटी की मिण लगी होल कोने में मैं चाहता हूं इससीalyst में क्लिक होना उना करो ह Kenny नीं करता अब को डेखे लेना हरिएट के सा लिखा होगा है जावाइस रखना अभी लिस्ट ओफ इवेंट देखेंगे न उसमें या भी जाएगा एक डिव है उसके कोने में एक छोटी इमेज लगी भी है अब उस इमेज पर क्लिक करने पर अगर मुझे काम करवाना है ठीक है और डिव में बाकी किसी भी जगा क्लिक हो को में कंट्रोल भी कर सकता हूँ जब एक मेल प्रिवेंट बब्लन का इसमें तरीक अब कोई एसा है तो बबल करते ही करता है रहाल में तो उसको में क्या करता हूं पर उसकी बबलीं को रोक भी सकता हूं ठीक है के फॉलस पर गशालब अश्वाने रूम्य आद नहीं, इन्बुक की पोस्ट है, अब मैं चाहता हूँ इस पोस्ट के उपर कहीं पर भी अगर माउस है, तो मुझे इस पोस्ट को क्या करना है? इम्बोस कर देना है थोड़ा सा, या आउटलाइन लगा देनी है, ठीक है, रिगार्डलेस के उस पूरे कंटेनर में वो किसी इमेज पर है, या लाइक के बटन पर है, या कहीं पर भी है, रिगार्डलेस, मुझे उस बॉक्स के अंदर को चेंजिंग करानी है, तो मैं उस जाओंगा मौस होबर में, उस पर लगाने की जरूद नहीं है, तो मैं बॉक्स पर लाओंगा, बड़े के, ठीक है, तो ये इवेंट में बब्लिंग और नट बब्लिंग समझ में है, बब्लिंग वाले इवेंट वो होते हैं, जो अगर किसी चाइल्ड में अगर हो जाए न तो सम टाइम यह होता है, कि दो जगा पर लगा पर होता है, क्लिक करते हैं और डबल डबल चलता है, अब ये क्या हो रहा है, तो वो बब्लिंग की वैसे होता है, अचा कुछ ऐसे होते हैं, जो बब्लिंग नहीं करते हैं, जैसे ये वाला, ठीक है, अब ये क्या कह रहा है, कि on mouse enter जब चलेगा जब exactly उस element पर mouse आएगा न जब चलेगा उसके child wild पर आएगा तो नहीं चलेगा ठीक है? यनि अगर उसके child पर mouse जाता है तो उसको propagate करके उपर तक नहीं लाता है parent तक वहीं तक बात रखता है अच्छा अब हम देख लेते हैं कि list of all events JavaScript events अच्छा W3 school पर भी इसके एक list मौजूद है अच्छा ये लिगन उस तरह से नहीं है all नहीं है MDN का RO का link एक event reference ये आगया ना? सारा का सारा अच्छा इन्हों ने भी उस तरह से नहीं दिया वहाँ अच्छा टच के भी events मौजूद है याँ ठीके जावास्रिप में touch के भी events मौजूद है text की selection के events मौजूद है अच्छा इन्होंने याँ लिस्ट इस तरह से बनाई है ये मैं समझने की कोशिश करना हूँ कि इसको organize कैसे किया हूँ है थाकि उसी हिसाब से समझाओं मैं फिर तुम लोगे समझ में आगी है मेरे कैसे किया हूँ है अच्छा अब इसको और से समझना इसको और से समझना कि javascript में कौन-कौन से event अवेलेबल है यहां से पूरा समझ में आ जाएगा देखो पहले तो इन्होंने कैटिगरीज बनाई वी है कैटिगरीज बनाई वी है कि अच्छा है एनिमेशन से रिलेटेड आया कि event मौजूद है javascript में या नहीं है ठीक है और इसके न डॉक्यूमेंट करें को लिंक भी दिया हूँ है कि अनिमेशन से रिलेटेड जो इवेंट्स मिलते हैं वह वेब अनिमेशन एपिया यह दूसरा मैंने डॉक्यूमेंट हो ला ना तो इसमें यह सारे इवेंट यहां पर ऐसे लिस्ट आ ली होगी ठीक मैंने बंद कर दिया हूँ अब और आगे देखते है क्लिप बोर्ट से रिलेटेड इवेंट कि जब टे इवेब बोर्ड में सेफ भी राता है फिर अपने पीसी में लाके पेस्ट करते हो इमेज बनके पेस्ट हो तो वह सारी अपियाई यहां पर है ठीक है कॉम्पोजिशन है ट्रांजिशन है डेटाबेस है फोकस ठीक है फोकस से रिलेटेड जो है सारे वो मिसाल के तौर पर ज एंटर होता है, फुल स्क्रीन से थे शारी है ज़ार है जब हम फ 11 प्रेस करते हैं विंडो में उसको पॉल और से इवेंट मिलना चाहिए, अगर उसको कुछ काम गराना चाहिए, वेब साइट को पता चल ज़ जाए को फुल स्क्रीन में एंटर हो चुका है जैसे तो वो कैसे पता चलेगा, यादे वो पुराने आइफून होते तो उसमें लॉक स्क्रीन पे ऐसे slider होता था, उसमें slide to unlock लिखा होता था, तो वो काम अगर आप अपने web page पे कराना चाहें, कि slide to slide करें, तो पूरा box उटके साथ सच चले, तो उसके लिए आपको इसकी जुरूत पढ़ सकती है, अच्छो है, history, history का event है, अब यह नहीं पता मुझे क्या होगा, यह देख लेंगे, most probably कि javas, जो, जैसे इस page में, किस-किस जगह पे क्या हो, तो back button दावाने से, उस page में वापस जाता है, ऐसी होता है, तो और back करता हो, तो उसी sequence में वापस जा रहोता है, तो उससे related के चीज होगी, कि अगर बंदा back कर बटन प्रेस करता है, ब्राउजर में, तो क्या हो, उस वो मुझे चेक करना है, ब्राउजर में back कर बटन प्रेस हुआ है, अच्छा, inputs आ गया, keyboard आ गया, keyboard में कोई भी बटन प्रेस हुआ है, ठीक है, क्या-क्या मिलता है आपको य चला परेस है, तो क्या है, अब यहापर माउस में लिखा पागा, माउस के event है, अब माउस के event में क्या है, माउस enter, माउस leave, माउस over, माउस out, माउस पे button क्लिक हुआ है, यह सब चीजें यह सके अंदर बिलेंगे, इस तो यह category इस सारी बता दिए, network connection के अगर wi-fi connect हुआ है, मिलना चाहिए आपको देखा होगा आपने के जैसे internet disconnect होता है वो आप green color का बनावा जाता है तो most probably वो इससे दिखा रहे होते हैं ठीक है भई, pointer से related कुछ है एक तो है mouse, एक है सिर्फ pointer सिर्फ pointer में कुछ दूसरी device से भी हो सकता है pointing device, joystick वगर और भी होती है ठीक है, एक pencil भी होती है, अचकल आई भी हो, वो भी चल जाती है तो क्योंके java script हर तरह की device में चलता है तो pointer की API इनोंने अलग से दी भी है ठीक है, print की API कि किसी ने ctrl plus p print किया है कि print मारो, ठीक है, यह print निकल आ है यहां पर sales page से, तो उसकी है कोई चीज़े मिलती होंगी sockets, svg, text selection कि किसी ने text को select किया है तो उस पर क्या हो तो जो चीज़ें आप सोच सकते हैं उस सब का event java script में मौजूद है बादे से अब जाहरें इन सब को हम यहां क्लास में cover नहीं कर सकते जिसकी आपको जुरुत पड़ेगी उसमें जाएंगे यह document में जाके आप search करेंगे चलाने के लिए example सब मा लिखी लिए होगी एक बार चला के देखेंगे तो समझ में आजेगा अगर problem आएगी कोई तो ज़रा एक दो article पड़ेंगे यह उस event को कैसे use करते है javascript को कोई video देख लेंगे youtube की तो मैं समझ में आ जाएगा ठीक है तो basically तो event आमें समझ में आ गया है कि वो चलता कैसे अच्छा अब जब यह ना यह पूरी list है यह जब खतम होती है ना तो यहाँ पे इनोंने list ऐसे भी करके बनाई भी कंट्रॉल एफ करके मैं कुछ भी लिखूंगा ना on mouse नहीं मिला यह जीन था है यह रहा mouse के सारे event देख यह लिस्ट है तो यहाँ पे सीधी स्ट्रेट लिस्ट है ठीक है एक सीधी स्ट्रेट लिस्ट है कि कौन कौन से event मौजूद है अगर आपके पर टाइम हो तो अपर वाली लिस्ट में अलग-अलग page है जो और यहाँ पर एक सीधा page है दोनों में से किसी एक में पी जाके तमाम events को एक दफ़ा go through कर ले ताकि आपको idea हो जाए कि अच्छा यह भी हो जाता है जैसे अभी आपको पता चलिए हो के अच्छा टैक्स सेलेक्ट करने पर भी event मिल जाता है यह बात पहले पता दी किसी को ठीक है तो हम बहुत सारी बात है आपको पता चल जाती है यह हो जाता है जैसे print के events है अब प्रिंट के event में क्या क्या होता है क्लिक करेंगे अदर पता चल लेयागा को के अचा है अचा है अचा हम प्रिंट जब निगलता है तो event मिलता है यह प्रिंट के लिए प्रेस करता है तो मिलता है क्या होता है वह क्लिप बोर्ड का होगा मेरे खाले क्योंकि Ctrl-C जब करते हैं ने तो पूरा उठके आता है क्लिप बोर्ड पर, तो क्लिप बोर्ड भी क्या करते हूं कि अपना URL भी अटेज कर देते हूं उने साथ तो क्लिप बोर्ड का इवेंट उन्होंने इस्तेमाल किया है, बहुत अच्छा है, जबर्दस जब डॉक्यमन में किसी जग राइट क्लिक होता है, तो एक event मिलता है, event पे आप पूलोके, प्रिवेंट करदो इसको, यह हो नहीं नहीं दो, ठीक है, प्रिवेंट डिफॉल्ल जो हम लगाते हैं, उस ही से होता है, किसी भी event की उपर, प्रिवेंट डिफॉल्ल लगादो होके तो उस चीज पर डिफॉल्ट बिएवियर है और रुख जाए ठीक है उस चीज पर डिफॉल्ट बिएवियर है और रुख जाए ठीक है उस चीज पर डिफॉल्ट बिएवियर है और रुख जाए ठीक है उस चीज पर डिफॉल्ट बिफॉल्ट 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 बि prevent default तो क्या होग गchae default event को यह रोग देता है अब धोचमा आखे हम film बनाएंगे आप अगला पहले तो false लगा देते अब हम यह लगाएंगे आप हम जब form बनाएंगे तो on-submit पर यह event पकड़ेंगे और event को भूप्र Durant मालेंगे वह ज्यादा professional तरीख है ज्यादा उसके अंदरा में liberty मिलती है, उसमें false में इतना ज्यादा हमें liberty नहीं मिलती है, दूसरा ही है, उस false वाले में होता ही है, कि अगर code में कहीं बीच में error आ जाया ना तो page refresh हो ही जाता है, ultimately, नोट किया नहीं है तुम लोग ने, अगर वो false लगाव है, उपर return false और नीचे code में कहीं पर error आता है, तो page को फिर भी refresh क्यों कि वो false तक पहाँचता नहीं है, इस पहले में ये issue ऐसा नहीं होता है, prevent default is more professional है, जो react में हम सब लोग भी इस्तमाल करते हैं, अच्छा, तो ये mouse over पता चलिया, ठीक है, इसने बोला भाई, mouse over पर कुछ भी लगा दो अब, अच्छा, जब mouse over होता है, आपका, mouse over, mouse out, यही लगाया अशने, अब यार अभी एक चीज इसने और नहीं बताई, inline तो बोल दिया अशने, लेकिन inline के इलावा बताया भी तो ही नहीं है, event listener लगा बोल रहा है, इन-line तरीखा, यह अच्छा तरीखा नहीं है, तो वो दूसरा वाला इसने बताया ही नहीं है, खैर, हम अलग से देख लेते हैं, कोई मसला नहीं है, अलग से हम देख लेते हैं, कि क्या सीन है, अच्छा इस प्रोजेक्ट को हम यहीं पर रोख देते हैं, एक तरह में एक प्रोजेक्ट दूसरा बनाते हैं, जिस पे हम वो नए वाला तरीफा है थियर करेंगी हैं इस प्रोजेक्ट को हम यहां पर रोग देते हैं कैसे बहला इवेंट इसमें में क्या बोल देता हूं इवेंट और साथ में मैंने क्लिक लगा दिये क्योंकि इसमें जहरे जहाँ तर हमने काम क्लिक पे किया वे अब इसी को मैं कॉपी करता हूँ और मैं अब जो बना रहा हूँ उसको भूलता हूँ मैं कि माउस इवेंट ठीक है माउस का इवेंट मैंने बोल दिया उसको और इसमें जो मेरे पास index.html है उसमें से मैंने सब कुछ उडा दिया अच्छा क्या ख्याल है अच्छा अब क्या बना लिया जाए कोछ अच्छी सी चीज सज्जेस्ट करो फोटो पिया जैसी कोई अब बना ली जाएगा इस की माउस के इवेंट के मैं प्रैक्टिस करनी है थोड़ा सा और देखना है माउस का इवेंट मैंने इसमें माउस नहीं आया दर बीच माउस मैं यह सोच रहा था कि क्या दिखाया था तुम ना वह उपर नहीं चे वाला यह उसमें भी ऐनिमेशन की अपियाई इस्तामाल होंगी ना वो नहीं मैं यह चा रहा हूं कि माउस जब माउस मूव होता है ना तो एक पिक्सल जब हिलता है ना तो मुझे इवेंट मिलता है हर पिक्सल के मूव करने पर मुझे इवेंट मिलता है ऐसा ही है ना तो मैं चा रहा हूं उस इवेंट को भी एक दफ़ा चला कर देख लें और इस प्र अटर और और माउस आउट है, उसको खतम कैसे करेंगे हम, खतम नहीं कर सकते हो, ठीक है, खतम करने के लिए फिर वो dot get element करेंगे, get element करेंगे उस पर से attribute उड़ाएंगे, या कुछ नगुछ करेंगे, ठीक है, तो बहतर तरीका ही है, जो अलग से किया जाएगो, अचा, तो क्य जावा स्क्रिप्ट event listener बने लिखा, जाएगे, क्योंके बुक में ये जाहरे जिकर नहीं हुआ है, बुक में क्या हुआ है, जिकर नहीं हुआ है, अच्छा, document.getElementById, कोई भी document में से आपने element get किया, और उस पर आपने बोला add event listener, आपने बोला click, और click के बाद आपने एक function दे दिया, कि भाई जब भी ये event अकर होना ये function चला देना, तो पहले तो इसी को as it is copy करके देखते हैं, ठीक है, अच्छा, मेरे पस my button करके कोई है नहीं, ठीक है, तो मैंने गोला भाई, document पही लगा दे चलो, पूरे document पही लगा दो, सही है, मैंने का document.event listener, कि पूरे document में कहीं पे भी, click हो, तो क्या हो, ये display date चला दो, अच्छा, display date जो है न, अच्छा, मैं यहाँ पे भी function direct भी pass कर सकता हूँ, ऐसे करके direct भी function में pass कर सकता हूँ, या तो function कहीं और बना के उसका मैं नाम लिख दू है, या तो direct function पास कर दो, ये तो lambda function में direct pass कर देता हूँ, तो मै मुझे document में कहीं पे भी जब click होगा, तो मुझे console पे ऐसे click लिखावा जाएगा, और ये मैंने register के इस तरह किया है, on कर के नहीं किया मैं, अच्छा, अच्छा, इसको open भी कर लेता हूँ, copy path, इन सब को बंद कर देता हूँ, मैं inspect पे गया, और inspect पे मैंने console खोला, side पे कर दिया, click, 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 सही है, click मुझे मिल गया, अच्छा, अब इस click के उपर जो है, जाहरे मुझे एक क्या मिलेगा, event भी मिलेगा, और उस event को मैं, यहाँ पर print भी करवा सकता हूँ, सही है, अब जब मैं click करूँगा, यह कैसी ही हुए, refresh नहीं किया, हाँ, refresh नहीं किया, अब मैंने जब click किया, तो अब note कर रहे हो, कौन assignment मिले मुझे, pointer event मिले, ठीक है, खोला मैंने उसको, मुझे exactly बता रहा होगा, किस जगा पर click हुआ है, client x भी बता रहा है, layer x भी बता रह है, सब कुछ बता रहा है, बारहल तो इसमें से कोई न कोई एक ऐसा होगा, कि वो मुझे बता रहा होगा, कि click का होगा, मतलब पूरी screen पे कहां click हुए, फिर browser का window है मेरा, यानि HTML का document डॉक्यमेंट ड़ार है, वो अभी HTML का document आधी screen पे ऐसा हो, तो इस आधी screen में 0 pixels से कहां click है, तो जब full screen का मुझे बताएगा, तो वो सब में बताएगा, कि सब में से कहां click होगा, प्रेशर भी बता रहा है, क्योंकि जैसे अभी ये नए वाले है ना, जो laptop, तो उसमें जो mouse होता है, उसके अंदर pressure sensor भी होता है, आईफोन में भी हुआ करता था भी वो बंद कर दिय आईफोन 8 में आखरी था, कि जब click करता था ना, तो pressure sensor भी होता था, touch screen के नीचे, ठीक है, तो यहाँ पर जैसे अगर मैं जाओंगा, किसी भी मैं वर्ट को ऐसे select किया, तो अगर मैं single click करूंगा इस पर, तो वो तो अलग या, लेकिन अगर मैं इस पर force touch करूंगा ना, तो यह dictionary खोल देता है, यह built-in इसका है, मैंने change नहीं किया, तो जब मैं किसी भी word पर force click करता हूं, तो dictionary उसको खोल देता है, यहाँ पर यह, इसको मैं change भी कर सकता हूं, कि भाई, force touch करने पर क्या गरे, उसको copy कर ले direct, या कुछ भी करे, तो यह force touch भी होता है, ठीक है, जो आप एपल पैंसिल की जो निब है, उसमें pressure का भी एक sensor है, कि पैंसिल आप कितनी जोर से उस पर रखा वे है, और उसके accordingly जाहर है, उनका वो अपना software है, जो markup, या और पतनी कौन सा है, तो markup उससे synchronize रहता है, वो पता चलता है उसको कि कितने pressure से click हो है, लेकिन वो ही तरह की app, अगर apple pencil को यूज कर रहा है, और ipad पे आपकी web application खुली भी है, और drawing आपे, जैसे photopia अगर तो pressure वाले को support करता है, तो अगर मैंने ipad पे photopia खोला और मैं pressure से दबा के करूँगा, तो उसका effect कुछ ना कुछ, ड्राइंग पे मेरे आना चाहिए, तो, नहीं वो जो markers होते है न आई अपनी इंटिग्रेटी प्रोडियम की समझार आजा है, उसके आपकर हम गयाक्जास करके अजर्णूरिया के टैप बना रहे है, जैसे हम आप वज़ा है, उसके साइच से अपना योगर कर सकते हैं, बिल्कुल बिल्कुल कर सकते हैं, चाहिए, अपना, अभी कौन सी त अब इसका अपना जो मारकप है और भी जो अभी ड्राइंग की आजकल जितनी भी वैब अप्लिकेशन पहना, वो प्रेशर नहीं भी होना तो माउस से भी पकड़ रही होती है, जहां पर माउस क्लिक करेका थोड़े दे रखो उसको वो डार्क कर देती है, अच्छा, तो मै दाउनलोड में और मैंने ये ना फोटो उपन कर ली ये मारकप पे ले गार आगिया, अब इसका जो पैंसल है, वो एक तो है बगार प्रेशर वाला और ये शाहीद ये दूसरा वाला ने ये प्रेशर वाला है, जहां आप है मैं ज्यादा प्रेशर दे रहा हूं प्रेशर पिल्गुल बारी किसने लिखा है और यहीं पर मैं ज्यादा प्रेशर देता हूं तो यह फुल मोटा हो जाता है तो यह जितनी भी नई डिवाइसे सब में ही आइस्ता इस्ता सब में आ रहा है और इसके बड़े फाइदे हैं खास को पर जो जो मीडिया से रिलेटेड लोग है यह जो आल्टेस्ट हैं उनको बड़ा इसका फाइदा हो रहा है अच्छा तो हमने यह लगा दिया क्लिक अब इसमें और कॉन-कॉन सा लग सकता है इवेंट चलो इसको कॉमेंट कर देता हूं मैं नीचे लगा देता हूं इसमें आन माउस अब तो मतलब डॉक्यूमेंट में किसी भी जगा पर माउस अगर घूम फिर रहा होगा ना तो एक पिक्सल मूव करने पर दिका है वहा रहे हूं एक दफ़ा एवंट मुझे देगा अब मुझे एक प्ली क्कों बारा हो तो कि लिक पे मुझे कुछ ना कुछ करना और क्लिक परमॉजर मंवा चाव dewा तो मैं यहां पर आता हो एक और बनाता है इसको मैं सो मैं बलता हूँ भाई माउस डाउन यह मुझे याद निया यह मैं इसी तुक्ये में लिख रहा हूं अधर वो चेंज वोगा तो फिर देख के कुछ और करेंगे माउस डाउन माउस डाउन पर मैं क्या करता हूँ मैं कहता हूँ कि क्योंकि मुझे कॉंसोल पर दिखेगा कुछ नियतना सारा रहा है तो मैं डॉक्यूमेंट पर लवाता हूँ और छोड़िए डाउन करें तो तो य summ घुमाता हूं कि जिस तिछ पिक्सल एक साद़ो ना और जब छोड़े तु फिर जब मुव करें तो फिर नहीं करो ब्लैक नैं अभी तो कुछ भी खिषडी नहींए शुमाता है ये ये sì तो मौस मूव होने पर मुझे इवन्ट मिल रहा है इक अब पर डाउन पर मुझे इवेंट मिल रहा है अगर किछडी पट गया तो मैं थोड़ा सा ब्रेक ले लता हूं ये लोग ब्रेक ले लेता हैं, सही है, कोई ऐसा मसला नहीं है देखो, एक इवेंट माउस डाउन जब माउस का बटन नीचे जाएगा ना तो ये इवेंट मिलेगा नीचे जाने पर मैंने क्या गरवा दिया, मैंने का यार बॉड़ी का ना कलर रेड दो पूरा फिर उसी डॉक्यमेंट पर मैंने अब भी लगाया, माउस डाउन, माउस अपना साथ साथ ही चलेगा जाहिर वक्त कहां था पहले और अब कहां गया है एक पिक्सल जब मूफ करेगा माउस मेरा तो मुझे बतायागा ना कि माउस अभी यहां था इस पिक्सल पे अब यह यहां चला गया प्रीवियस और आफ्टर की लुकेशन देगा मुझे दोनों को हम ब्लेक करा देंगे मिसाल के तौर पर नहीं अभी तो हम यह यह जो इवेंट है यह वला इवेंट यह कब चलेगा जब माउस डॉक्यमेंट के उपर होगा और हिलेगा ना जब एक पिक्सल मूफ होने पर यह मुझे एक इवेंट देगा अब अगर हजार पिक्सल क का डवमाली का डबब आ है अगर डॉक्यमेंट हजार पिक्सल गया तो मैं इस kurने से उस कोने तक लेकर जाओंगा तो मुझे एक हजार इवेंट देगा हिए घब एक हजार इवेंट मुझे देगा यह, तो हर event पे मुझे वो pixel मिलेगा, कि किस पे गुज़रा है अभी किस पे गुज़रा, अभी किस पे गुज़रा अब वो pixel का मेरे पस address आगिया अब उस pixel को black कैसे करना है, वो आप लोग बताएं कैसे होगा black ये तो हम पहले भी कर चुके हैं कि माउस जब क्लिक होता है, तो उसका जगा की location मिल जाती है अभी वो move पे मिल रही है, ज़रा frequency जाता है तो address तो यह समझ आगे है, जब माउस गुज़रेगा ने इसकी उपर से, तो हर pixel का address मुझे देता वज़ाएगा अब उस pixel को black कैसे करना है, ये कौन बताएगा अब गएगा जब में वाड़ी करना है, तो ये वह समझा तो होगा ने कि ये फोटो प्या जैसा software है ये बना गैसे फोटो पिया में भी तो पैंसेल है न, वो डिव ही है न, भाई, फोटो पिया जो है, वो वेब अप्लिकेशन है न, एग्री कर रहे हो न, इससे तो वो डिव है इसका मतलग है, जो भी डबबा बनावे है, वो डिव होगा, स्पैन होगा, कुछ होगा अब उसमें जब हम पैंसल से करते हैं तो वो पैंसल को पकड़ता है, ब्लेक करता है, तो उसमें ऐसा उन्होंने क्या यूज किया होगा, कुछ तो यूज किया होगा न, उसमें यूज किया जाता है कैन्वस, सही है, कैन्वस का पता है सब लोगो, नाम सुने है, नाम सुने जो है न असल में क्या होता है जब एक पेंटर होता है ना वो पेंटिंग मराने के लिए जब एक परचा लेता है ना पेपर लेता है तो उस पेपर को वो कैन्वस कहता है तो यानि canvas असल में तो imaginary होता है, कि पेंटर ने न कुछ सोचा, पेंटर ने आग बन गी और उसने बोले कि यह एक पहाड़ी है, उस पे से पानी बहे रहा है, पीछे से चान देखा है, सामने है, रात का टाइम है, उसने अपने canvas में यह सोचा ड्राउ किया, तो उसकी brain में जो Photoshop जब open होता है, software Photoshop का, तो वो जो बोलता है कि canvas select करो अपना, तो हम canvas select करता है, कि इतने पिक्सल बाई, इतने पिक्सल का, मैंने का 16 by 9 का canvas बना लो, अब उस canvas पर मैं ड्राउ करूंगा, जो पर मुझे करता है, तो canvas असल में एक परचा होता है, इस पर कुछ भी ड्राउ कर सकत है, कि जैसे आपने बोलाने कि 300 pixel by 300 pixel का canvas बना दो, ठीक है, जैसे image बनाते हैं, जैसे div बनाते हैं, आपने लिखा canvas width height 300 pixel हो गया, हो गया अपना गाम, अब मेरे पास ये authority है, कि मैं उस canvas का कोई भी pixel अपनी मर्जी से उसका color change कर सकता हूं, एक एक pixel का access है मेरे पास, कैसे करते ह हैं, वो भी देख लेते हैं, उसके बाद, उस canvas को मैं JPG में convert करके download भी कर सकता हूं, जब मैं pencil बना लूँ है, तो मैं मेरे पास ये भी authority कि जो भी display हो रहा है screen पर, उसका मैं JPG या PNG जो भी format convert करके download कर लूँ या cloud में भेज़ दूँ कहीं, ये भी मेरे पास option है, तो ये जि तरीखे पहले, canvas से पहले भी होगा कुछ न कुछ करते होंगे, लेकिन अभी canvas इन ही को मद्दे नजर रखते वे बनाया गया है, कि drawing app किसी को भी बनानी है, ठीक है, या जैसे PDF बनाना है किसी को, आपके बास database में text मौजूद है, आप चाहते हैं, वो text उठाए और एक certificate बना से text लागे न, उस पर मैं draw करते हूँ, और उसको download मारूँ, certificate generator, ठीक है, इस तरह की app चाहता हूँ न, कि जैसे CNIC जो बनता है, वो कैसे बनता होगा, ऐसी ही बनाते होंगा, वो कैते होंगा, एक canvas है, जो पाकिस्तान के जंटा बनावा है, टेक्स लाओ, टेक्स लागे रखो इसके उपर उसका PDF बना के generate कर दो, PDF जाता होगा, प्रिंटर में प्रिंट होगा, बाहर हो जाता होगा, ठीक है, तो अगर एक ही चीज मुझे, क्योंगे जाहर है, एक एक NIC को तो Photoshop पे बैट के design वो करेंगे नी, ऐसा तो नहीं करते होंगे, एक template बनाया है, यानि अगर imagine कर बने शुरू से तो यही सोचेगा बंदा के एक template बनाव है, जिस पर पाकिस्तान का जंडा बंडा पीछे बनाव है, फोटो की जगा खाली है, नाम की जगा खाली है, फोटोशॉप पे open किया, नाम edit किया, और भेज दिया PDF बना के या PhD बना के, लेकिन ऐसा तो नहीं होगा, क्योंकि एक एक पर बहुत टाइम लगेगा, तो most probably उनों है, कुछ ऐसी setting की भी होगी, कि click करते होंगे, database से जो entry होई है, वो आती होगी, एक तरफ से canvas बनता होगा, और canvas पर वो सारा draw होके, एक नया PhD या नया PNG बनके printing पर चल जाता होगा, most probably ऐसा होगा, ठीक है, या जैसे ID card print करना है मुझे किसी के, मैं चाता हूँ कि हर जितने भी student enroll हो रहे है, मेरी website है, enroll हो रहे है, जाहिर है, sign up कर रहे है, data सारा आपना खुद दे रहे है, ठीक है, roll number मैं उनको assign कर रहा हूँ, तो database में data तो आग या ना सारा, अब मैं चाता हूँ कि हर student के against एक ID card generate हो जाए, कह एक page पे उसको लेके जाए, मापके पहले से canvas हो, automatically internet से data उठके आए, database से, और वहाँ पे उसका ID card बना के canvas पे दिखा दे और download का button दे दे, download करे, ID card download हो जाए, समझ रहे हो ने, क्या चल रहे है कहानी है, समझ रहे हो ने, क्या चल रहे है कहानी है, ऐसी हुआ है, ऐसी हुआ है सही है, अच्छा, इसकी libraries भी है, ज़रूरी नहीं है कि हमेशा आप यह हाथ से कर रहोंगे सारा काम, जैसे, जो सेलानी में जो लगाए है, most probably एक library है, PDF बनाने की library होती है, तो बहुत सारी libraries भी है, जिनसे यह काम हो जाता है, लेकिन जाहिर है, जब बिलकुल ही अनोखा case आपको आना चाहिए, बेसिक चीज़ पता होगी, तो फिर कोई इशू नहीं है, अच्छा, तो हम क्या करते हैं, canvas बना लेते हैं, यह गदर, अच्छा, खतम करते हैं, चलो, canvas मैंने बना दिया, इसको एक ID दे दी मैंने, मैंने का my canvas, सही है, मैंने क्या कह दिया, my canvas, अच्छ और मैंने इसकी एक विर्थाइड भी बता दी, विर्थाइड मैंने का कि भई, 300, ठीक है, विर्थाइड मैंने 300 pixel कर दी इसकी, ठीक है, यह canvas मेरा बन के आ गया, canvas पे भी कुछ भी नहीं हुआ हो, ठीक है, अच्छा, अब मैं यह जो mouse, down और mouse अप है न, यह भी मैं किस पे लगा दूँगा, canvas पे लगा दूँगा, चलो canvas पे नहीं भी लगा दूँगा, बाहर भी, के mouse डाउन हुआ वागर अंदर जाए, तो भी, ठीक है, तो बाहर भी कर सकता हूँ, मैं अंदर भी लगता हूँ, मैंने का document dot, तीनो document पे मैं यह लगा दता हूँ, यह जो तीनो document है न, इस पे मैं क्या दता हूँ, dot, query, मैंने का my canvas पे लगा हूँ, mouse down भी, mouse up भी, के canvas पे जार के click करके वो गुमा रहा हूँ, सही है, इस canvas पे मैंने वो भी लगा दता हूँ, border, ताके मुझे पता चलता रही है, यह है कहाँ पर, मैंने का canvas, canvas एक ही है मेरे पास, मैंने का भई, border, one pixel, solid black, तो यह मेरा canvas मुझे पता चली है, के अच्छा है, यहाँ पर है, ठीक है, मैं console पर गया, refresh, यह क्या हूँ, यह क्य सही है, अच्छा, यहाँ पे देखो, mouse घुमा रहा हूँ, कुछ नहीं हो रहा, लेकिन जैसे उसके उपर जाए गुमाऊंगा, event मिलेगा, और, देखो, down करना से चल भी रहे, लेकिन यहाँ क्लिक करूँगा, तो नहीं होगा, क्योंकि मैंने, mouse down, mouse अब सब मैंने उसके उप कर दिया है, क्लिक करने पर पूरी body को red किया हुआ है, ठीक है, अच्छा, लेकिन अब मुझे क्लिक क्या करना है, क्लिक करने पर, मुझे असल में क्लिक करने पर एक variable होगा, मेरा जाहर है, मैंने का let mouse, ठीक है, down, ठीक है, इस mouse down, यह इसका नाम में रख देता हूँ, क्या mouse दबावा है अभी, मैंने शुरू में कह दिया कि भई, false है, जाहरे शुरू में दबावा नहीं होगा, false होगा, तो मैं अब यहाँ पर क्या बोलता हूँ, कि यह रेड बेट करना छोड़ो, इस mouse down अने इसको true कर कर दो, और mouse up का event मिले, तो क्या कर दो, इसको false कर दो, ठीक है, तो मेरे पास एक variable है, जो क्या होता है, true, false होता है, ठीक है, अड़े, यह क्या क्या, अच्छा, refresh नहीं किया, ठीक है, अब देखो, वो click पे न, वो चीज होना बंद हो गई है, अच्छा, फिर मैं अब यह क्या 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 देता हूं, कि भाई, अगर mouse down हो, तो यह event जभी show करो, otherwise show नहीं करो, मैंने का, if is mouse down, तो ही इस console को दिखाओ, वरना यह console भी मुझे मत दिखाओ, ठीक है, मैं इसको refresh कर देता हूं, अब देखो, इस पर ऐसे घुमाऊंगा नहीं होगा, लेकिन click करके घुमाऊंगा तो मिलेगा, इहां तक का तो काम हो गया मेरा, अब काम आखरी रह गया सिर्फ पिक्सल का color कैसे change हो गया, इसके, जिस पिक्सल पे मैं हूँ, इस वक मौझूद उसका color कैसे change होगा, काम आखरी रह गया, यह, कर लेते हैं ना आजी, हैं, कर ले ना आजी, अच्छा हाव दू चेंज अपिक्सल इन कैंवस एश्टेमल यह किसीने सवाल पूचा हुआ है वाट इस बेस्ट वे तू सेट अपिक्सल इन एश्टेमल 5 कैंवस कह रहा है मैंने यह तरीकहा किया है यह कह रहा है मैंने इस तरह किया है अच्छा मेंने यहां से पता नहीं चलेगा है CTX से यह हम ज़रा कैंवस करना वो खोल लेते हैं जो आपका, क्योंकि जाहर है ये लोग to the point बात कर रहे हैं, जिन पता है न वो main बात कर रहे हैं, जो पूरी बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है, ये canvas का मने खोल लिया, W3 school पर, ठीक है, empty canvas इसने दिखा दिया, try it yourself में किया है भई, ये कुछ भी नहीं है, इन्होंने भी न वो किया वा होगा, कि canvas का लाइन चाहिए, ये draw line आ गया, कि canvas के उपर एक line draw करनी है, तो कैसे हो गाई ये, इसने बोला कि document.get element by id करके ना, जो my canvas है, उसको आप उठा लो, वो है c, यानि canvas है, ठीक है, उसके बाद dot get context और 2D context इसका आपको चाहिए, तो वो ctx बन गया, ctx कुछ पता नहीं, get context इस canvas का access है, एक तरह से, ठीक है, ये 2D में मुझे चाहिए, 3D भी हो सकता ही है, ठीक है, और भी कुछ होता होगा, लेकिन जाद अधर तो मैंने 2D देखा, और कौन सा होता है, मुझे पता नहीं, देख लीजेगा, तो ये मैंने ctx तयार कर लिया, किस ctx, अच्छा, इसको मैं direct यहां पर भी आगे भी लगा सकता हूँ, इसको मैंने cut किया, और यहीं पर यागे dot करके लगा लिया, और मैंने बुला भाई, यही ctx है, सही है, और इस ctx मैंने तयार कर लिया, अभी ctx पे क्या करने से, ये set होता है pixel, वो यहां पर बता रहे था ह सही है, जाहिए, जाहिर है, यह सिफ के अंदर अब करूँगा, मैं जो भी करूँगा, अब ctx करके dot, क्या था उसका, बताया था बन्दे ने stack over flow बे, set pixel, अच्छा, ctx dot, अच्छा, ये c जो उसने अलग से बनाया था न, ये भी मुझे required है, अच्छली, ये भी मुझे required है, सही है, यार इसने कोई बड़ी मुश्किल बात किये, हम कोई दूसरा असान देखते है, हाँ, ये आगया न, देखो, इसने क्या बात किये, कह रहा है, देखो, इसने क्या बात किये, कह रहा है, कह रहा है, create a one by one image data using a set of colors, कह रहा है कि वो जो canvas है न, उसको कुछ भी draw कर सकते हैं, तो one pixel by one pixel की image draw करते हैं, ठीक है, set the color, और उसका color site करते हैं फिर, and put image data at a location, अच्छा वो कैसे होगा, इसने का, my context dot create image data, और one by one किये, image किया, do this only once per page, अच्छा उसके बाद इसने id उठाई है, data की, और उसके बाद क्या किया है, उसके rgba करके जोई न, वो उस pixel का color site करवा गया, तो ये भी हम कर सकते हैं, दूसरा कह रहा है कि भाई, use fill rect, सही है, fill rect का मतलब है, कि fill rectangle, यह एक rectangle shape बना कि उसको fill करते है, single government, ठीक, to draw a pixel, there should be no aliasing issue, ठीक, अभी aliasing issue, मुझे भी नी पता क्या होता है, कहरा है कि CTX जो है न, उस पे आप बोलो कि fill style, और fill style करके ये color इसने पास किया, ये color snake दिया, ठीक है, तो हम सबसे पहले क्या कर देते है, CTX.fill style, हम शुरू में एक set कर देते हैं, कि ये क्या होगा, CTX.fill style, fill style का मतलब, कि, यार क्या spelling में mistake कर रहा हूँ, ठीक है, fill style मतलब pencil पकड़ी है इसने, कि कौन से color की pencil selected है इस वाक्त, वो change भी हो सकती है, तो इसने most probably क्या दिये, R, G, B और A, ये इसने कुछ color जो है न, उपर variable भी बनाया है, ये उसमें से दे रहा है, well, हम इसको RGB ये न, हाथ से देते हैं, black color का RGB ये क्या होता है, कौन बताएगा, 0, 0, 0, 0, 0, और चौता वाला जो है, वो 1 होगा, क्योंकि opacity होता है RGB में, तो ये मैंने हाथ से इसको black color का RGB ये पास कर दिया, अच्छा, अब अगला काम क्या करना है, fill rectangle करना है, fill rectangle मुझे क्या-क्या मानता है, चार parameter मानता है न, fill rectangle, ठीक है, तो 4 parameter तो आप देख लेते हैं, fill rectangle में क्या है, 4 parameter, पहला वला क्या है, y-axis और, rectangle को 4 गोने होता है, rectangle के, Rectangle के 4 कोने होते हैं अगर मैं Rectangle'Draw करता हूँ ठीख है? तो 4 कोने मुझे चाहिए है मिसाल के तरह पर मैं यहाँ पे ractangle बनाता हूँ photography vidare photography ok कहाँ से करो इसको अच्छा यहाँपे अगर मैं Rectangle draw करता हूँ, तो इसके चार कोने न, अच्छा, अगर मैं यहाँ पे बिल्कुल कोने पे rectangle draw करता हूँ, इसको मैं बिल्कुल zoom in किया, और यहाँ पे मैं कोने पे rectangle draw करता हूँ, तो most probably इसका जो, थोड़ा बड़ा करना पड़ेगा, बहुत ही छोटा कर दिया ठीक है, तो most probably यह वाला पार्ट जो इसका क्या है, जीरो पिक्सल भाई जीरो पिक्सल है, ठीक है, और यह वाला पार्ट क्या है इसका, वन पिक्सल भाई वन पिक्सल है, और यह वाला पार्ट क्या है इसका, इस X में यह वन है, लेकिन Y में यह जीरो है, ठीक है, और यह वाल X में 0 है लेकिन Y में बनेगे तो ये इसको 4 values देनी है ठीक है तो इस कोने की value और इस कोने की value अगर मैं दे दूँ जाहर है इसको जब मैं बनाता हूँ तो मुझे क्या चाहिए एक start point और एक end point तो मैं शुरू की और ये वली दे दूँ अगर तो मसला मेरा हल हो जाएगा तो अगर मिसाल के तौर पे मैं 00 और यहां पे 1,1 देता हूँ तो इसका मतलब है कि बिल्कुल start में एक pixel मेरा उसका color change हो जाएगा तो हम देखते हैं कि एक pixel का color ऐसे change होता है या नहीं होता कहा अगया भी मेरा वो रिफ्रेश किया मैंने तो एक pixel यहां पे क्या हो जाना चाहिए ब्लेक हो जाना चाहिए एक pixel पे बॉडर ही आया थोड़ा चलो 100 pixel करा लेता है अच्छा error दे दिया इसमें कुछ कुछ bracket कहीं मैं miss कर दिया मैंने कहां पे बला किये अच्छा यह ctx dot करके मैंने यहां पे लिखा है न इसको यहां से अटा दोता है ठीक है वो उतना pixel किया हो गया ब्लैक हो गया अच्छा तो अब यह वाला जो काम है न यह fill rectangle वाला इसको मैं यहां पे नहीं करना मैंने यह काम करना यहां पे आगे ठीक है मैंने यह काम करना यहां पे आगे ठीक है तो अभी मैं बोलता हूँ कि कहां पे कर दो तो मैंने बुला भाई कि न 30 by 30 से start करो और 31 by 31 तो इसका मतलब है कि 30 by 30 पे एक छोटा सा dot बना रहा हूं ठीक है? 30 by 30 पे एक छोटा सा dot क्या हम find out कर पहेंगे? थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं हम 35 by 35 कर देते हैं पांच पिक्सल भी नदर नहीं आ रहा है, यह क्या स्कीन है? एरो रागिये के दोबारा अच्छा इवेंट पर क्लिक भी तो करना पड़ेगा, क्लिक करने पर आएगा न यह बगएर क्लिक क्यों, मैं भूलना हूं, यह क्या सीन है? 31 तो बारा कर देते हैं, एक पिक्सल ही चाहिएंगा जब तक खक्लिक नहीं करूंगा जब तक यह चले ही नहीँ, अचा वन पिक्सल अभी भी नहीं दिखा रहा, चलो पांच पिक्सल करता है । रिफरेश किया पांच पिक्सल यह काफी बड़ा नहीं हो गया पांच पिक्सल इसका और अ 300 pixel का रहा है यार वेल ओके 32 भई 32 करता हूं तो क्या होता है यह उतना बड़ा ही बना रहा है वही अचा फिल रेक्टेंगल का तरह देख लेते हैं क्या पैरामेटर है बगार देखे लगे हैं हम लोग ठीक है फिल रेक्टेंगल लिखा तो यह मुझे फिल रेक्टेंगल की डॉक्यमेंटेशन आ गई कि क्या किया इसको चाहिए होता है ठीक है ड्रॉआ आफ 150 भई 100 पिक्सल रेक्टेंगल अच्छा जो पहला वाला है वो इस्टार्डिंग पॉइंट है और दूसरा वाला है वो उसका साइज है ठीक है दूसरा वाला जो उसका साइज है तो मैंने बत्यस पिक्सल लिख्या है तो बत्यस पिक्सल साइज है मैंने कहना है वन भई 1 का मुझे ड्रॉ करो या पांच भ तो मैंने गाँ चलो 2 पिक्सल का मेरी पैंसेल है भी तो 2 पिक्सल का ड्रॉ करना है अच्छा यह 30 और 30 जो है यह मुझे अब कहा से उठाना है यह माउस का मुझे पॉइंटर देखना है उससे उठाना है सघे अब यह जो इवेंट मेरे पास प्रिंट होता है इसमें अब तलाश करता हूँ कि वो वहलो इवेंट कौन सा है जिसमें मुझे क्ञिक्टमी पिशो propre Dulc. मैं इसको क्लिक करता हूँ और जब इसको मैं मूफं करता हूँ सभी है ये जो आखरी मैं इसको लेकर आता हूँ ना इस पोने में तो अब यह आखरी वाले पर देखते हैं मुझे 300 बाई 300 जहां पर मिल रहा है न वो मेरा है वो ही मेरा आइटम है जिसकी मैं तलाश मुँना हूँ सब में ज्यादा मिल रहा है तोड़ा तोड़ा मेरा ख्याल है मुझे टार्गेट में शायद मिल रहा हुगई एक्जेक्ली मुझे 300 बाइ 300 मिलना चाहिए या उससे कुछ कम क्लाइंट विर्थ 300 क्लाइंट हाइट शायद यही है जिसकी हम तलाश कर रहे हैं अब इसको चाहिए अपना टार्गेट के हाइट है एक और कर गेट शायद विर्थ अभी इसको ने कॉन्सोल कराता है ना टार्गेट.pliant.height टार्गेट.client.veilth क्लाइंट विर्थ और क्लाइंट हाइट क्लाइंट हाइट सही है ठी हो गया अच्छा यहाँ पर इसको हम डाल भी देते हैं बाई दले X और Y की जगह पर इसको मैं लगा भी देता हूँ कि अगर सही हो गदो चल जाएगा हाथ के हाथ सही है इसको मैंने प्रिंट भी करवा दिया इसको मैंने यहाँ पर लगा भी दिया देखते हैं क्या होता है रिफ्रेश किया है मैंने इसको कॉंसोल को किलियर किया अच्छा यह हमेशा ही 300 ही देता है यह हमेशा ही 300 दे रहा है अच्छा तो मुझे आप यह यह चाहिए क्या जीरो भाई जीरो वाला तलाश करता है ओफसेट होगा ओफसेट एक्स ओफसेट भाई यह त्राई करके देख लेता है यह त्राई करके देखता है अच्छा यह तो अंडिफाई नहीं मिल रहा है यह क्या सीना अच्छा वो डॉट टार्गेट में नहीं है न यह डायरेक्ट हो चलो भई बन गई हमारे ड्रॉइंग की आप एक चोटी सी आप बनी है अब इसको जतना इन्हांस करते चले जो अब वो तुम्हारे उपपर है अच्छा अभी नहीं डॉट छोड़ते छोड़ते जा रहा है अगर मैं जल्दी जल्दी करता हूं तो यह छोड़ता हमाँ जा रहा है तो नेया डिजाइन है यह तो हमने यह छोटी सी जोड़ने डिजाइन की आप बना लिए अब इसके उपर हम सबसे पहले ड्रॉख करते हैं पाकिस्तान का जंडा सही है यह पाकिस्तान का जंडा ड्रॉख हो गया इसके उपर चलो बई पाकिस्तान जंदाबाद इंशाल्ला मिलते हैं आर्या असाइमेंट तो दिया नहीं वाने कोई आज़े इसको अपने हाथ से बनाना इसके अंदर एक एडिशनल चीज कर लेना सरफ यहां पर डाउनलोड का बटन बना रहा हो पहले तो यह जो डॉट छोड़ रहा है इसका मसला हल करना है कि क्या चीज़ है बाई डॉट क्यों छोड़ रहा है एंटी अलियस ना हाँ तो वो देख लेना बारहल अचा नमबर एक चीज़ डाउनलोड का बटन इसके अंदर आज़ा कि कुछ भी मैं डॉट करके ना डाउनलोड कर लो है